Hey guys, this is Mohit Kumar Kashyap और आप सभी का वेलकम है Gurukul Hub यूट्यूब चैनल पर। और जैसे कि लगातार General Science की सीरीज चल रही है हमारी, जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए जिन बच्चों ने भी इस क्लास को अभी तक शेयर और लाइक नहीं किया है। तो चलिए क्वेश्चन का सिलसिला हम शुरू करते हैं। आप शेयर कर दीजिए, मैं इतने बताता हूं आपको बाकी बातें कि आप अगर एनटीपीसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या ग्रुप डी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर एसएससी का कोई भी एग्जाम है, एसएससी सीजीएल है, सीएचएसएल है, सीपीओ है, एमटीएस है, तो सभी एग्जाम के लिए ये क्लास बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। उसके अलावा आ, आप तैयारी कर रहे हैं स्टेट लेवल किसी एग्जाम के लिए तो उसके लिए भी ये ज़रूरी क्लास हो जाती है। तो चलिए बिल्कुल आप शुरू कर लेते हैं। I think आपने शेयर कर दिया होगा टेलीग्राम व्हाट्सएप पर इसके क्लास के लिंक को। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आ रहा है और पहला सवाल ये है कि wood spirit is also known as, लकड़ी के स्वभाव के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, wood spirit is also known as, मतलब वुड स्पिरिट जो होता है उसको किस नाम से उसको जाना जाता है। तो बताइए जल्दी से सही विकल्प क्या रहेगा। इथाइल अल्कोहल है, मिथाइल अल्कोहल है, बूटे ब्यूटेन है, प्रोपेन है। तो बताइए सही विकल्प क्या होगा। तो सही आंसर हमें मिला, सही आंसर रहेगा मिथाइल अल्कोहल। ठीक है, बहुत अच्छा, काफी सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं, बाकी बच्चे भी आंसर दें। ठीक है, और जो भी आप आंसर दे रहे हैं एक पेपर पे आप नंबर लिख लीजिए एक से लेकर चालीस तक, ठीक है, जल्दी से। और जो क्वेश्चन सही होता जाता है उसके आगे राइट लगा दीजिए, जो क्वेश्चन सही होता जाए राइट होता जाए करते रहिए, और जो गलत हो जाए, मान लीजिए कहीं कोई गलत हो जाता है तो उस पर क्रॉस लगा दीजिए। ठीक है, इस तरह से। तो बाद में आप काउंट करके बता सकते हैं कि चालीस में से आपने कितने सारे किए, अड़तीस सही किए या पैंतीस सही किए, तीस सही किए। ठीक है, तो इससे आपका एक टेस्ट भी हो जाएगा, आप अपने आप को चेक भी कर पाएंगे, साथ ही आपकी नॉलेज तो गेन होगी होगी। चालीस क्वेश्चन का सेट आपको यहाँ पर तैयार मिल जाएगा। ठीक है, चलिए तो बिल्कुल अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल ये है कि coal tar is chief source of which substance. Coal tar किस पदार्थ का एक मुख्य स्रोत है? मीथेन है, ब्यूटेन है, बायोगैस है या फिर नेफ्थलीन है। तो बताइए सही विकल्प क्या रहेगा। तो सही आंसर आया यहाँ पर नेफ्थलीन। ठीक है, ज्यादा समय नहीं है, दस सेकंड का समय मैं आपको देता हूं, उतनी देर में आपको आंसर देना होता है। ठीक है, तो नेफ्थलीन राइट आंसर आपको यहाँ पर मिल रहा है। कोलतार किस पदार्थ का एक मुख्य स्रोत है? नेफ्थलीन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। What is the scientific name of cow? Cow का वैज्ञानिक नाम क्या है? बोस इंडिका है, बॉस टोरस है, मगई फेर इंडिका है या फिर पिसुम स्टाइवम है। तो बताएं जल्दी से सही आंसर क्या रहेगा।
बहुत बढ़िया, और बच्चों ने आंसर दिया यहाँ पर बोस इंडिका। ठीक है, बोस इंडिका इसका सही विकल्प रहेगा, बिल्कुल सही आंसर रहेगा बोस इंडिका। और चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आगे क्वेश्चन की give name the smallest cell, सबसे छोटी कोशिका का नाम बताइए। नर्व सेल है, माइकोप्लाज्मा गॉल्सी सेप्टिकम है, या फिर मसल सेल है, या फिर न्यूरोलॉजिकल सेल्स हैं। तो बताइए सबसे छोटी स्मॉलेस्ट सेल, सबसे छोटी कोशिका का नाम बताइए। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं यहाँ पर बच्चे। राइट आंसर यहाँ पर रहा हमारा, और राइट आंसर रहेगा माइकोप्लाज्मा गैल्सी सेप्टिकम। ठीक है, गैली सेप्टिकम राइट आंसर रहेगा। ठीक है, माइकोप्लाज्मा गैली सेप्टिकम जो कि सबसे छोटी कोशिका, सबसे स्मॉलेस्ट सेल होगी। Optical fibre are used in, optical fibre का उपयोग किया जाता है C A T scan, C T scan होगा, C T scan, x-ray photo, ultrasound scan या फिर एंडोस्कोपी। तो ऑप्टिकल फाइबर का जो प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है ऑप्टिकल फाइबर, तो किसमें इस्तेमाल किया जाता है ऑप्टिकल फाइबर? तो सही विकल्प आया यहाँ पर एंडोस्कोपी। ठीक है, एंडोस्कोपी बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। तो snow on the mountains does not melt at a once when it is heated by the sun because, पहाड़ों पर बर्फ सूरज तथा गर्म किए जाने पर एक साथ नहीं पिघलती क्योंकि। तो सही आंसर है इसका बी विकल्प रहेगा। It reflects most of the heat from the sun, ये सूर्य की अधिकांश ऊष्मा को प्रतिबिंबित प्रतिबिंबित करने का काम करती है, प्रतिबिंबित उसको करती है। ठीक ठीक है ना, it reflects most of the heat from the sun. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। A person standing on a railway platform listens to the whistles of arriving the departing trains, the whistle heard is. Railway platform पर खड़ा व्यक्ति आने जाने वाली ट्रेनों की सीटी सुनता है, सुनाई देने वाली सीटी है। सही आंसर रहेगा C option, of higher pitch when train arrives, मतलब ट्रेन आने की उच्च पिच की होती है। ठीक है, the velocity of heat radiation in vacuum is, शून्य में ऊष्मा विकिरण का वेग होता है, कैसा होता है? Equal to that speed of light, less than that of speed of light, greater than that speed of light, या फिर equal to that speed of sound. So बताइए सही विकल्प क्या रहेगा इस क्वेश्चन का?
तो सही आंसर आ गया है और सही आंसर रहेगा इसका equal to that speed of light, प्रकाश की गति के बराबर। शून्य में ऊष्मा विकिरण का वेग होता है प्रकाश की गति के बराबर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है, is the perpendicular distance between point of application of force and axis of rotation. लगाए गए बल के बिंदु और घूर्णन अक्ष के बीच की लंबवत दूरी क्या होती है? मोमेंट आर्म होती है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया होती है, एल्टीट्यूड होता है या फिर बेस होता है। बताइए सही विकल्प क्या रहेगा? तो सही विकल्प आया हमारा मोमेंट आर्म, यानी कि आघूर्ण भुजा उसको कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? आघूर्ण भुजा उसको कहा जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which among the following is not a unit of distance. निम्नलिखित में से क्या दूरी का एक इकाई नहीं है? लाइट ईयर है, लॉन्ग सेक है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट है, पारसेक है। तो बताइए सही विकल्प क्या रहेगा? दूरी का एक मात्रक नहीं है, दूरी का एक यूनिट नहीं है, इनमें से कौन सा? तो सही आंसर रहेगा लॉन्ग सेक। ठीक है, लॉन्ग सेक राइट आंसर रहेगा, जो कि एक दूरी का मात्रक नहीं है। बाकी ये तीनों दूरी के मात्रक हैं। तो 10 क्वेश्चन हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं, अभी 30 क्वेश्चन बाकी हैं। बिल्कुल अंत तक जुड़े रहें और अपने आप को चेक करते रहें। आगे बढ़ते हैं। The apparent weight of a person in a lift which is moving down with uniform acceleration is. Lift में एक व्यक्ति का स्पष्ट वजन जो समान त्वरण के साथ नीचे जा रहा है क्या होगा? चलिए, तो सही आंसर आया यहाँ पर और सही आंसर है वो रहेगा same as the weight when the person is stationary. जब व्यक्ति स्थिर होता है तब वजन के समान होता है, तब जब व्यक्ति स्थिर होता है तो वजन के समान होता है। ठीक है, वह हेलोजन जिसका उपयोग पीड़ाहारी की तरह किया जाता है, halogens that are used as analgesics, chlorine, bromine, iodine या फिर फ्लोरीन। क्या सही विकल्प रहेगा? कौन सा हेलोजन है जो कि एनाल्जेसिक के रूप में उसका इस्तेमाल किया जाता है? तो सही आंसर आया हमारे पास, क्या आंसर रहेगा? आयोडीन। ठीक है, आयोडीन बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, सही विकल्प आयोडीन रहेगा। ठीक है, वायु भरे गुब्बारे में हीलियम को हाइड्रोजन की अपेक्षा वरीयता दी जाती है क्योंकि वह in air filled balloons helium is preferred over hydrogen because it.
ठीक है, तो वायु के साथ विस्फोटक मिश्रण नहीं बनाता, do not make explosive mixture with air. तो वायु के साथ मिक्स होकर एक विस्फोटक नहीं बनाता है, इसलिए हीलियम को वरीयता दी जाती है। ठीक है, कम डेंस भी होता है, ये भी रीजन है, लेकिन मेन रीजन डी ऑप्शन। कार्य का मात्रक क्या है? What is the unit of work? Joule, newton, ये हो गया joule, newton, watt, dyne. Right answer बिल्कुल जूल रहेगा। ठीक है, पहला option, first option joule right answer रहेगा। कार्य का मात्रक, यूनिट ऑफ वर्क। हाँ, कार्य करने की दर को क्या कहते हैं? कार्य करने की जो दर होती है उसको क्या कहते हैं? शक्ति, ऊर्जा, क्षमता, joule. Power, energy, capacity, joule, उसको बोला जाता है पावर। ठीक है भाई, कितने शक्ति से काम किया, कितने पावर से काम किया। ठीक है, किलोवाट में उसको मापते हैं ना, किलोवाट में, तो पावर राइट आंसर रहेगा शक्ति। ये कार्य करने की दर है, वर्किंग रेट is called. और ये पूछा है कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं, क्वेश्चन अलग है। Deficiency to work is called, कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? ऊर्जा है, शक्ति है, वाट है, जूल है। एनर्जी, पावर, वाट या फिर जूल। तो ये एनर्जी रहेगा। ठीक है, जो जिस कैपेसिटी, जिस एफिशिएंसी से उसने काम किया है, एनर्जी, इसको मापते हैं किलोवाट आवर में। ठीक है, किलोवाट आवर में मापा जाता है एनर्जी को। निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा जड़त्व की माप है? वेग है, त्वरण है, द्रव्यमान है, भार, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, मास या फिर वेट। जड़त्व का माप। Which of the following quantities is a measure of inertia? क्या सही विकल्प रहेगा बताइए जल्दी से, राइट आंसर क्या रहेगा? तो सही आंसर रहेगा इसका द्रव्यमान। ठीक है, द्रव्यमान बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। ठीक है, मास, द्रव्यमान। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। पारसेक किसकी इकाई है? पारसेक जो इकाई है वो किस चीज की इकाई है भाई? दूरी है, समय है, तीव्रता है, चुंबकीय बल है। ठीक है, तो बताइए किसकी इकाई है पारसेक?
तो राइट आंसर रहेगा भाई इसका, राइट आंसर रहेगा वो रहेगा दूरी, ठीक है, दूरी राइट आंसर रहेगा। जो पार्श्विक इकाई है वो दूरी की इकाई है, ठीक है, डिस्टेंस के लिए, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होने वाला है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? डेसिबल जो कि ध्वनि की तीव्रता की इकाई हो सकती है, अश्वशक्ति शक्ति की इकाई, समुद्री मील नौ संचलन की दूरी की इकाई, या फिर सेल्सियस ऊष्मा की इकाई। तो बिल्कुल सेल्सियस में टेम्परेचर को हम मापते हैं, ठीक है, सेल्सियस में टेम्परेचर को हम मापते हैं, ठीक है। बाकी तीनों विकल्प ठीक हैं, इसमें हीट दे रखा है, सेल्सियस में हम टेम्परेचर को मापते हैं, तापमान, डेसिबल ध्वनि की तीव्रता मापने का काम होता है, अश्व शक्ति में शक्ति, और समुद्री मील में नौसंचलन की दूरी की इकाई होती है, ठीक है, जबकि सेल्सियस में तापमान को मापा जाता है। ल्यूमेन किसका मात्रक है? ज्योति तीव्रता, ज्योति फ्लक्स, हेनरी या फिर tesla. Whose lumen is the unit? Light intensity, Jyoti flux, henry या फिर टेस्ला। बताइए सही विकल्प क्या रहेगा? राइट आंसर इसका ज्योति फ्लक्स, ठीक है, ज्योति फ्लक्स इसका सही आंसर रहेगा, ठीक है। चलिए, तो यहां पर अभी तक हमारे कितने क्वेश्चन हो गए? अभी हमारे यहाँ पर 20 एमसीक्यू हो गए हैं, है ना। हमारे टोटल एमसीक्यू कितने हैं? 40 एमसीक्यू हैं, यानी कि आधी क्लास हमारी हो चुकी है, आधी क्लास अभी बाकी है। तो जुड़े रहें टिल एंड तक, क्योंकि अभी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी आने बाकी रह गए हैं। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है, जल्दी से क्लास को लाइक कर दें, और साथ ही शेयर नहीं किया है तो शेयर करने की परंपरा को भी पूरा कर्तव्य के साथ निभाएं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक संक्रमण धातु ट्रांजिशन मेटल नहीं है? एक्टिनियम है, बोरियम है, ऑस्मियम है, रेडियम है। Which one of the following is not a transition metal? Actinium, bohrium, azanium, azanium या फिर रेडियम। तो सही विकल्प रहेगा इसका रेडियम, ठीक है, रेडियम बिल्कुल सही आंसर रहेगा, जो कि ट्रांजिशन मेटल नहीं है, और बाकी ये तीनों ट्रांजिशन मेटल है। आगे बढ़ते हैं, सेंधा नमक में कौन सा खनिज होता है? Gypsum, sodium, potassium, magnesium. Which metal does rock salt contain? सेंधा नमक जो होता है, ठीक है, सेंधा नमक जो कि आप इस्तेमाल करते हैं व्रत के वक्त, ठीक है, जब फास्ट रखते हैं तब उसका इस्तेमाल किया जाता है सेंधा नमक। तो कौन सा मिनरल होता है? तो वो होता है जी आपका सोडियम।
ठीक है, सोडियम सही विकल्प रहेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग फलों को पकाने के लिए किया जाता है? Methylene, ethylene, acetone, methane. Which of the following is used to cook fruits? Methylene, ethylene, acetone या फिर मीथेन। बताइए सही विकल्प क्या रहेगा फलों को पकाने के लिए? तो राइट आंसर क्या रहेगा? एथिलीन। ठीक है, फलों को पकाने के लिए एथिलीन। आगे बढ़ते हैं। पारा थर्मामीटर के कार्य करने का सिद्धांत है। Mercury is the principle of working of the thermometer. गर्म करने पर पदार्थ के घनत्व में बदलाव, गर्म करने पर पदार्थ का विस्तार, पदार्थों का ऊष्मा संबंधित प्रतिरोध या फिर गर्म करने पर पदार्थ के द्रव्यमान में बदलाव। तो बताइए क्या सही विकल्प है? तो सही विकल्प है इसका बी ऑप्शन, गर्म करने पर पदार्थ का विस्तार होता है। ठीक है, तो expansion of material on heating. निम्नलिखित में से किसे अनुवांशिकी का जनक कहा जाता है? आसान क्वेश्चन है। Which of the following is called the father of genetics? Darwin है, मेंडेल है, लेमार्क है, डेवरीज है। तो बता दें जल्दी से सही आंसर क्या रहेगा। आसान क्वेश्चन है, काफी पॉपुलर क्वेश्चन है, पूछा जाता है अक्सर एग्जाम में अनुवांशिकी का जनक, फादर ऑफ जेनेटिक्स। तो सही विकल्प रहेगा जॉन ग्रेगर जॉन मेंडेल। ठीक है, बी ऑप्शन। तो Gregor John Mendel right answer रहेगा। ठीक है, चलिए अगले सवाल पर आते हैं। निम्नलिखित में से किस यंत्र के द्वारा वायु के वेग, वेग को मापन किया जाता है, वेग को मापा जाता है? बैरोमीटर है, एनीमोमीटर है, हाइड्रोमीटर है, हाइग्रोमीटर, हैग्रोमीटर है। With which of the following instrument air velocity is measured? Air velocity, वायु के वेग को बोला जा रहा है। ठीक है, तो राइट आंसर रहेगा एनीमोमीटर। एनीमोमीटर से मापा जाता है, ये हाइड्रोमीटर यहाँ गलत हो गया, एनीमोमीटर। ठीक है, बी ऑप्शन याद रखेंगे, एनीमोमीटर वायु के वेग को, ठीक है, एयर वेलोसिटी को मेजर किया जाता है। The two oviducts in a human female unit into an elastic bag like is known as. एक मानव मादा के दो ओविडक्ट्स एक लोचदार बैग में एकजुट होते हैं जैसा कि जाना जाता है।
तो राइट आंसर रहेगा गर्भाशय में, यूट्रस, इसको गर्भाशय बोला जाता है, ठीक है, यूट्रस यानी कि गर्भाशय। Which of the following disease is transmitted sexually? निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी यौन संचारित है? कालाजार, जॉन्डिस, हैजा, कोलोरा यानी कि, और या फिर सिफिलिस। तो क्या सही आंसर रहेगा? सही आंसर रहेगा सिफिलिस, ठीक है, सिफिलिस डी ऑप्शन सही आंसर रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ये है कि फ्रूट्स आर फॉर्म फ्रॉम, फल किससे बनते हैं? किससे फल बनते हैं? स्टेमन से, स्टिग्मा से, ओवियरी से, ओवुले से। फल का जो निर्माण होता है वो किससे होता है? वो बनते हैं ओवियरी से, ठीक है, ओवियरी, फलों का जो निर्माण होता है, फॉर्मेशन होता है, वो ओवियरी से होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस रेडियो एक्टिव तत्व का नाम उसके खोजकर्ता के देश के नाम पर रखा गया है? रेडियम, यूरेनियम, पोलेडियम, पोलेनियम या फिर पैलेडियम। किस रेडियो एक्टिव तत्व का नाम उसके खोजकर्ता के देश के नाम पर रखा गया? राइट आंसर रहेगा पोलोनियम, ठीक है, पोलोनियम, पोलोनियम से बना पोलैंड, ठीक है, तो पोलोनियम राइट आंसर रहेगा। तीस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, अभी दस क्वेश्चन बाकी हैं, जुड़े रहे अंत तक और चेक करें। जो बच्चे लेट जुड़े हैं तो उस हिसाब से अपना टारगेट सेट कर सकते हैं। दस क्वेश्चन का टारगेट सेट कर लीजिए कि दस में मैं यहाँ पर कितने सही कर सकता हूँ, ठीक है, दस के दस सही हो जाएंगे, दस के नौ सही होंगे, दस के आठ या सात, छः, पाँच, जितने भी कर सकते हैं तो वो अपने हिसाब से, मैंने बताया ना, एक से लेकर दस तक नंबर लिख लीजिए। जो शुरू से जुड़े हुए उन्होंने चालीस तक चेक किया होगा, ठीक है, तीस तक कर लिया होगा, दस अभी बाकी हैं, और जो अभी जुड़े हैं तो वो चेक करके चलें आगे के दस क्वेश्चन के। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ये है कि focal length of a plane mirror is, समतल दर्पण की फोकल लंबाई क्या होती है? एट इन्फिनिटी होती है, जीरो होती है, निगेटिव होती है, या फिर नन ऑफ दीज है। समतल दर्पण की फोकल लंबाई, फोकल लेंथ पूछ रहा है, तो राइट आंसर रहेगा एट इन्फिनिटी, ठीक है, कितनी होगी? इन्फिनिटी रहेगी। आगे बढ़ते हैं, image form by plane mirror.
समतल दर्पण द्वारा निर्मित छवि रियल और इरेक्ट होती है, रियल एंड इन्वर्टेड होती है, वर्चुअल एंड इरेक्ट होती है, या फिर वर्चुअल एंड इन्वर्टेड होती है। किस तरह की छवि बनती है? तो छवि बनती है जी वर्चुअल एंड इरेक्ट। ठीक है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हमारा रहेगा। A concave mirror gives real, inverted and same size image if the object is plane. यदि वस्तु रखी जाए तो अवतल दर्पण वास्तविक उल्टा और समान आकार का चित्र देता है। किस पर रखी जाए? एफ पर रखी जाए, इन्फिनिटी पर रखी जाए, सी पर रखी जाए, या फिर बियॉन्ड सी पर रखा जाए। राइट आंसर, अगर सी पॉइंट पर रखा जाएगा तो वस्तु को अगर सी पर रखा जाएगा तो अवतल दर्पण वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा और समान आकार का एक चित्र बनाएगा। ठीक है, power of lens is minus forty, its focal length is. अगर किसी लेंस की शक्ति माइनस चालीस है तो उसकी फोकल लंबाई क्या होगी? तो कितना हो जाएगा? वो हो जाएगा zero point two five metre. ठीक है, zero point two five metre minus में। ठीक है, सी ऑप्शन। आगे बताएं, a concave mirror gives virtual refract and enlarge image of the object but image of smaller size than the size of the object is. अवतल दर्पण वस्तु की आभासी, अपवर्तित और बढ़ाई गई छवि देता है, लेकिन वस्तु के आकार की तुलना में छोटे आकार की छवि होती है। तो किसके कहां पर होगा पॉइंट, पॉइंट क्या होगा बताना है। तो बिटवीन पी एंड एफ, और पी और एफ के बीच में। तो अगर उसको रखा गया है कहां पर, पी और एफ के बीच में, तो आभासी, अपवर्तित और बढ़ाई गई छवि देगा, लेकिन आकार की तुलना में छोटे आकार की छवि बनेगी। ठीक है, पैंतीस क्वेश्चन हो गए हैं। जिन बच्चों ने अभी लाइक नहीं किया है जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। In optics an object which has higher refractive index is called. प्रकाशिकी में ऐसी वस्तु जिसे उच्च अपवर्तक सूचांक सूचकांक कहा जाता है, बताइए। तो वो होगा ऑप्टिकली डेंसर। क्या होगा? ऑप्टिकली डेंसर, बी ऑप्शन, वैकल्पिक रूप से सघन। ठीक है, The optical phenomena twinkling of stars is due to, optical घटना सितारों की टिमटिमाहट के कारण है। तो क्या होगा? एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन कहलाता है वो। क्या कहलाता है? एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन, वायुमंडलीय अपवर्तन, ठीक है, वायुमंडलीय अपवर्तन उसको बोला जाएगा। जो तारों की जो टिमटिमाहट होती है, तारे टिमटिमाते हैं ना। Convex lens focus a real point size image at focus, the object is placed. उत्तल लेंस फोकस पर एक वास्तविक बिंदु और आकार की छवि को केंद्रित करता है, वस्तु कहां पर रखी जाती है? तो वास्तविक भी बनेगी और बिंदु आकार की छवि, तो वस्तु कहां पर रखी जाएगी? तो वस्तु रखी जाएगी जी एट इन्फिनिटिव, ठीक है, अनंत पर। आगे बढ़ते हैं। सवाल है the unit of power of lens is, lens की शक्ति की इकाई क्या है? मीटर है, सेंटीमीटर है, डायोप्टर है या फिर एम वन है, ठीक है। लेंस की शक्ति की जो इकाई है, यूनिट है, ठीक है, तो वो क्या होती है? तो वो रह जाएगी आपकी डायोप्टर, ठीक है, डायोप्टर राइट आंसर आ जाएगा, बिल्कुल सही आंसर डायोप्टर आपका रहेगा। और forty number question, the radius of curvature of a mirror is twenty centimetre, the focal length is. एक दर्पण की वक्रता की त्रिज्या बीस सेंटीमीटर है तो फोकल लंबाई कितनी है? बीस सेंटीमीटर ही होगी, दस सेंटीमीटर होगी, चालीस सेंटीमीटर होगी या फिर पाँच सेंटीमीटर होगी। वक्रता त्रिज्या अगर बीस है तो फोकल लंबाई कितनी होगी? तो ये हो जाएगी उसकी फोकल लंबाई दस सेंटीमीटर, ठीक है, टेन सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हमने चालीस एमसीक्यू क्वेश्चंस कंप्लीट किए। इसी तरह से क्लासेस का सिलसिला जारी रहेगा। इसकी शुरुआत करते हैं और पहला क्वेश्चन आपके सामने लेकर आ रहे हैं हम। और क्वेश्चन ये है कि कंप्यूटरों में प्रयुक्त आईसी चिप बनते हैं। कंप्यूटर में जो प्रयुक्त आईसी चिप होते हैं वो किस चीज़ के बने हुए होते हैं? क्रोमियम से, आयरन ऑक्साइड से, सिल्वर से या फिर सिलिकॉन से। तो बताएं राइट आंसर क्या रहेगा। काफ़ी पूछा जाता है क्वेश्चन, प्रीवियस एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है अलग अलग एग्जाम में। तो बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पर सिलिकॉन। सिलिकॉन बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। कंप्यूटर की जो आईसी चिप होती हैं वो किस चीज़ की बनी होती हैं? वो सिलिकॉन की बनी होती है, सिलिकॉन से निर्मित होती हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होने वाला है ध्यान देंगे सभी स्टूडेंट।
क्वेश्चन है, name the tiny pores present on the surface of leaves in plant. Pits, stomata, trichome या फिर हाई डेथोड्स। पौधों की पत्तियों की सतह पर मौजूद छोटे छिद्रों का नाम बताइए, क्या होते हैं वो, उन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें कहा जाता है, राइट आंसर रहेगा इसका स्टोमेटा। ठीक है, क्या बोला जाता है उनको? स्टोमेटा। ठीक है, राइट आंसर स्टोमेटा सही विकल्प रहेगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है कि एमुलू एमुल्सिफिकेशन, एमल्सिफिकेशन यानी कि पायसीकरण, क्या है पायसीकरण? Breaking fats into small globules, digestion of fats, absorption of fats, storage of fats. वसा को छोटे ग्लोबुल्स में तोड़ना, वसा का पाचन करना, वसा का अवशोषण करना या फिर वसा का भंडारण करना। क्या सही विकल्प रहेगा? तो राइट आंसर बिल्कुल ये option, breaking fats into small globules. ठीक है, वसा को छोटे ग्लोबुल्स में तोड़ना, ये काम होता है किसका? एमल्सिफिकेशन का, पायसीकरण का ये काम होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि green manure is obtained from, हरी खाद से प्राप्त की जाती है। हरी खाद किससे प्राप्त होती है? Domestic vegetable waste, oil seed, husk cakes, fresh animal excreta या फिर डिकम्पोजिंग ग्रीन लेग्यूम प्लांट। तो बताएँ हरी खाद से प्राप्त होती है, किससे प्राप्त होती है हरी खाद? तो सही विकल्प है इसका, और सही विकल्प रहेगा रहेगा हरे फलदार पौधों का विघटन होने से हमें मिलती है हरी खाद। ठीक है, ग्रीन मैन्योर। नेक्स्ट है jaundice is a disease which affects. पीलिया एक बीमारी है जो किस चीज़ को प्रभावित करती है? हार्ट को, लीवर को, स्प्लीन को, गाल ब्लेडर को। बताइए jaundice is a disease which affects, पीलिया एक बीमारी जो किस चीज़ को प्रभावित करती है? तो लीवर, बिल्कुल पीलिया का संबंध बिल्कुल किससे है? यकृत से है, आपके जिगर से है, आपके लीवर से है। ठीक है, याद रखेंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the sensory receptor involve in detecting blood pressures? Chemoreceptor, mechanoreceptor, photoreceptor या फिर मैग्नेटो रिसेप्टर। बताइए क्या सही विकल्प रहेगा इस क्वेश्चन का? रक्तचाप का पता लगाने के लिए शामिल संवेदी रिसेप्टर कौन सा होता है? तो सही आंसर है ये रहेगा आपका मैकेनो रिसेप्टर। ठीक है, मैकेनो रिसेप्टर, मैकेनो रिसेप्टर राइट आंसर रहेगा, जो कि रक्तचाप का पता लगाने के लिए संवेदी रिसेप्टर होता है।
The hormone used as an oral contra, uh, contras, contraceptive, ठीक है, कॉन्ट्रासेप्टिव यानी कि मौखिक गर्भ निरोधक के रूप में इस्तेमाल किया जाने वाला हार्मोन कौन सा है? ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव हार्मोन कौन सा है? कॉर्टिसोन है, प्रोजेस्ट्रॉन है, टेस्टोस्टेरोन है या फिर एल्डोस्टेरोन है? बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? तो सही आंसर है इसका, और सही आंसर बिल्कुल रहेगा प्रोजेस्टेरॉन। ठीक है, प्रोजेस्टेरॉन यानी कि सेकंड विकल्प हमारा सही रहेगा प्रोजेस्टेरॉन, जो कि क्या है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है the filtration unit of kidneys. Kidney की निस्पंदन इकाई क्या है? एक्सोन है, नेफ्रॉन है, न्यूरॉन है, येलो फाइबर है। किडनी की निस्पंदन इकाई, the filtration unit of kidney is, बताइए सही आंसर क्या है? सही आंसर, और सही आंसर है इसका वो है आपका, सही आंसर क्या है इसका? सही आंसर, सही आंसर है इसका नेफ्रॉन। ठीक है, नेफ्रॉन इसका सही आंसर रहेगा। आगे बढ़ते हैं। The plants which grow under water stress conditions of deserts are, पौधे जो रेगिस्तान के पानी के तनाव की स्थिति को, स्थिति के तहत विकसित होते हैं, ठीक है, क्या कहा जाता है उनको? राइट आंसर रहेगा जेरोफाइट्स। ठीक है, क्या राइट आंसर होता है? जेरोफाइट, जो कि रेगिस्तान में होते हैं, जहां पर पानी बहुत कम मात्रा में होता है, तो वहां पर जो उगने वाले पौधे होते हैं उनको जेरोफाइट्स बोलते हैं। हेलियोफाइट्स वो पौधे होते हैं जो कि खारे पानी में पैदा होते हैं। हाइड्रोफाइट्स वो पौधे होते हैं जो जल में पैदा होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is an emergency hormone in humans. मानव में आपातकालीन हार्मोन निम्न में से कौन सा है? थायरोक्सिन, इंसुलिन, एड्रेनलिन, प्रोजेस्ट्रॉन। बताइए आपातकालीन हार्मोन इनमें से किसको कहा जाता है? आपातकालीन हार्मोन, तो क्या राइट आंसर रहेगा? एड्रेनलिन। ठीक है, एड्रेनलिन आपातकालीन हार्मोन रहेगा। ठीक है, अभी 10 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, 30 क्वेश्चन की क्लास है, बिल्कुल जुड़े रहे अंत तक। जिन बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया है क्लास को, जल्दी से एक लाइक ज़रूर बनता है, जल्दी से लाइक कर दें, और शेयर नहीं किया है तो शेयर भी बहुत जल्दी से कर दें, व्हाट्सअप, फेसबुक, टेलीग्राम, जहां पर भी आप जुड़े हुए हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 11 नंबर क्वेश्चन आ गया कि which of the following compound is commonly used as an antiseptic in mouth washes and toothpaste. निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक आमतौर पर माउथ वॉश और टूथपेस्ट में एंटीसेप्टिक के रूप में उपयोग किया जाता है? क्या है? बोरेक्स है, सॉल्ट पीटर है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड है या फिर सोडियम क्लोराइड है?
तो सही आंसर रहेगा सोडियम क्लोराइड। ठीक है, क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? जी हाँ, बिल्कुल है। तो N A C L right answer रहेगा। Which among the following elements is found in maximum percentage of human body? मानव शरीर में अधिकतम प्रतिशत में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पाया जाता है? कार्बन है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है या फिर ऑक्सीजन है। ठीक है, कौन सा तत्व अधिकतम प्रतिशत में? तो बिल्कुल ऑक्सीजन रहेगा। ठीक है, ऑक्सीजन, वाटर ज़्यादा है, वाटर पैंसठ परसेंट वाटर होता है तो उसी हिसाब से ऑक्सीजन भी तो ज़्यादा होगा ना, तो सबसे ज़्यादा ह्यूमन बॉडी में ऑक्सीजन मिलेगा आपको। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। The main constituent of natural gas is, प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक क्या है? मीथेन, इथेन, ब्यूटेन या फिर प्रोपेन। सही विकल्प क्या रहेगा? मीथेन, इथेन, ब्यूटेन, प्रोपेन। प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक बताइए जल्दी से। तो सही आंसर आएगा मीथेन। ठीक है, मीथेन। ठीक है, और अगर हमारी एलपीजी होती है, एलपीजी गैस में उसमें क्या होता है? उसमें होता है ब्यूटेन। ठीक है, ब्यूटेन और प्रोपेन होता है, लेकिन मुख्य घटक क्या होता है उसमें? ब्यूटेन। याद रखेंगे ये भी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is ozone depleting pesticide. निम्नलिखित में से कौन सा ओजोन क्षयकारी कीटनाशक है? डीडीटी है, बेंजीन है, मिथाइल ब्रोमाइड है, इथाइल ओजोनाइड है। ठीक है, डीडीटी, बेंजीन, मिथाइल ब्रोमाइड या फिर एथिलीन, एथिलीन ओजोनाइड। चार ऑप्शन दिए गए हैं, जल्दी से बताइए कि सही विकल्प क्या रहेगा। ओजोन क्षयकारी कीटनाशक, ओजोन डिप्लीटिंग पेस्टिसाइड। तो राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा इसका मिथाइल ब्रोमाइड। ठीक है, मिथाइल ब्रोमाइड राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Detergent use for cleaning clothes and essential contain, कपड़े और बर्तनों की सफाई के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला डिटर्जेंट कौन सा है? नाइट्रेट है, बाइकार्बोनेट है, सल्फोनेट्स है या फिर बिस्मिथ है? बताइए, कपड़ों और बर्तनों की सफाई के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला डिटर्जेंट कौन सा है? उसको बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं? सल्फोनेट्स। क्या बोला जाता है उसको? सल्फोनेट्स। ठीक है, राइट आंसर आएगा सल्फोनेट्स। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर चलते हैं। Acid used in lead storage cells is, सीसा भंडारण कोशिकाओं में प्रयुक्त एसिड है phosphoric acid, hydrochloric acid, nitric acid या फिर सल्फ्यूरिक एसिड। ठीक है, phosphoric acid, hydrochloric acid, nitric acid, sulphuric acid. सीसा भंडारण कोशिकाओं में प्रयुक्त एसिड कौन सा है?
तो सही विकल्प क्या रहेगा? सही विकल्प रहेगा सल्फ्यूरिक एसिड। ठीक है, सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि डी ऑप्शन राइट आंसर आपका रहेगा, सल्फ्यूरिक एसिड, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है the element which is commonly used in nuclear for producing electricity by nuclear fission is. वह तत्व जो परमाणु विखंडन द्वारा बिजली के उत्पादन के लिए आमतौर पर परमाणु में उपयोग किया जाता है। रेडियम, प्लूटोनियम, यूरेनियम, ड्यूटेरियम। बताइए, वह तत्व जो परमाणु विखंडन द्वारा बिजली के उत्पादन के लिए आमतौर पर परमाणु में उपयोग किया जाता है कौन सा होगा? तो रहेगा यूरेनियम। ठीक है, यूरेनियम। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। The major constituent of gobar gas is. गोबर गैस का प्रमुख घटक क्या है? Carbon dioxide, methane, butane, isobutane. तो सही विकल्प क्या रहेगा यहां पर? मीथेन। ठीक है, मीथेन यहां पर हमारा सही राइट आंसर रहेगा। The major constituent of gobar gas is, तो राइट आंसर रहेगा मीथेन। ठीक है, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है where does the oxygen that keeps us alive come from. हमें जीवित रखने वाली ऑक्सीजन कहां से आती है? हमें जीवित रखने वाली ऑक्सीजन कहां से आती है? Carbon dioxide, carbonate absorb from soil, oxide of minerals, water. ठीक है, हमें जीवित रखने वाली ऑक्सीजन कहां से आती है? राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर है इसका वाटर, यानी कि पानी। डी ऑप्शन पानी इसका सही विकल्प रहेगा। Where does the oxygen that keeps us alive from come from. ठीक है, चलिए एच टू ओ, पानी होता है ना, पानी विघटित हो जाता है हाइड्रोजन ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन बन जाता है। The purest form of iron is, iron का शुद्धतम रूप कौन सा है? कास्ट आयरन हो गया, स्टील हो गया, पिग आयरन हो गया, रफ आयरन हो गया। तो आयरन का जो सबसे शुद्ध रूप है वो कौन सा रूप है? तो बताइए जल्दी से, क्या सही विकल्प रहेगा इस क्वेश्चन का? चलिए सही आंसर रहेगा इसका रफ आयरन। ठीक है, क्या बोलेंगे इसको? रफ आयरन बोला जाएगा, जो कि आयरन का सबसे शुद्ध रूप, प्योरेस्ट फॉर्म है आयरन की। यहाँ पर हमारे 20 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, हाफ क्लास आपकी हो गई है, 40 क्वेश्चन कराएंगे तो अभी हाफ क्लास बाकी है। जुड़े रहें सभी बच्चे अपने इस क्लास के साथ। जैसा मैंने बताया कि अपना एक स्कोर बनाकर चेक करके चला करें कि कितने सही कर पा रहे हैं आप फोर्टी में से, और लास्ट में मुझे बताकर चलें। ठीक है, पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है टेलीग्राम का, वहीं पर आपको पीडीएफ लगातार मिलती रहेगी, लेकिन उन्हीं स्टूडेंट्स को मिलेगी जो लगातार हमारी क्लासेस के साथ जुड़े रहेंगे।
तो पीडीएफ वहाँ पर आपको मिल जाएगी। और जिन बच्चों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर दें, और साथ ही शेयर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। शेयर करेंगे, ज़्यादा बच्चे जुड़ेंगे, ज़्यादा बच्चे जुड़ेंगे तो हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, हमारा मोटिवेशन भी आपसे जुड़ा हुआ है। तो आप जितने ज़्यादा होंगे, ज़्यादा संख्या देखकर हमें मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। तो बिल्कुल शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हमारे 20 क्वेश्चन हो गए हैं, आगे बढ़ते हैं और आगे क्या क्वेश्चन रहेगा। The major component in the LPG is, LPG में प्रमुख घटक कौन सी है? मीथेन, ब्यूटेन, ईथेन, प्रोपेन। अभी तो मैंने जिक्र किया था अभी जब नेचुरल गैस बताई थी तो, ठीक है। तो क्या रहेगा सही आंसर? बिल्कुल यही आंसर है, सही दे रहे हैं, बिल्कुल सभी बच्चे सही आंसर दे रहे हैं। तो क्या राइट आंसर रहेगा? ब्यूटेन, बिल्कुल ब्यूटेन जो कि एलपीजी में एक प्रमुख घटक है, एक मेजर कंपोनेंट है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these acid is not organic in origin. इनमें से कौन सा अम्ल मूल में कार्बनिक नहीं है? लैक्टिक एसिड है, सल्फ्यूरिक एसिड है, साइट्रिक एसिड है, ऑक्सैलिक एसिड है। तो कौन सा कार्बनिक नहीं है मूल में, वो बताना है हमें। तो बताएं बिल्कुल, आ, बिल्कुल ठीक आंसर सल्फ्यूरिक एसिड रहेगा, ठीक है, sulphuric acid H two S O four. The gas use for filling weather balloons is, मौसम के गुब्बारे भरने के लिए उपयोग की जाने वाली gas, helium, hydrogen, air, nitrogen. Helium रहेगा। मौसम के गुब्बारे बात थोड़ी सी समझ में नहीं है, गैस के गुब्बारे तो होते हैं, वही होगा फिलिंग वेदर बलून्स, ठीक है। तो कौन सी गैस होती है? हीलियम, ठीक है, हीलियम, क्योंकि काफ़ी हल्की गैस होती है और उसमें भरी जाती है helium. Dry powder fire extinguishers contain, dry powder आग बुझाने वाले यंत्र होते हैं sand, sand and sodium carbonate, sand and potassium carbonate, sand and sodium bicarbonate. Dry powder आग बुझाने वाले यंत्र होते हैं, तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका? Sand and sodium bicarbonate, sand and sodium bicarbonate, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है the coating of a thin layer of zinc on steel और iron objects is known as hot dipping, tinning, galvanising, electroplating. Steel या लोहे की वस्तुओं पर जस्ते की एक पतली परत के लेपन के रूप में उसको जाना जाता है। ठीक है, तो क्या होगा? हॉट डिपिंग, टिनिंग, गैल्वनाइजिंग या फिर इलेक्ट्रोप्लेटिंग। तो वो रहा है, वो कहलाएगा, आ, क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा जी आपका गैल्वनाइजिंग। ठीक है, गैल्वनाइजिंग यानी कि यशदीकरण जिसको बोलते हैं, जस्तीकरण। ठीक है, जो जंग लगने से बचाता है, जंग लगने से बचाता है, उसको बोलते हैं यशदीकरण, यशदीकरण या फिर जस्तीकरण, जिंक की परत चढ़ा दी जाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Stainless steel is an alloy of, stainless steel एक मिश्र धातु है, किसकी मिश्र धातु है? क्रोमियम और कार्बन, क्रोमियम कार्बन और लोहा, क्रोमियम और लोहा, कार्बन और लोहा। तो बताएं क्या सही आंसर रहेगा? बिल्कुल सही आंसर है, और सही आंसर आएगा इसका B, chromium carbon and iron. ठीक है, क्रोमियम होता है, कार्बन होता है और आयरन होता है स्टेनलेस स्टील में, एसएस बोलते हैं जिसको, एसएस स्टेनलेस स्टील। ठीक है, निम्नलिखित में से किस रंग का सबसे लंबा लंबा तरंग दैर्ध्य है? Which of the following colours has the longest wavelength? हरा, ठीक है, हरा, ग्रीन, पीला, येलो, रेड, लाल, ठीक है, नीला या फिर ब्लू। ठीक है, बताइए किसका तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है, कौन से कलर का वेवलेंथ ज़्यादा होता है, लंबा होता है? तो राइट आंसर आएगा, बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पर, रेड आंसर दिया है, आ, ओके, रेड आंसर बिल्कुल सही भी बच्चों ने दिया, बिल्कुल सही आंसर है। रेड का जो वेवलेंथ होता है वो सबसे ज़्यादा होता है। क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए निम्न में से किसको प्रयोग में लाया जाता है? Which of the following is used to know the structure of crystal? Gamma किरणें, एक्स किरणें, दृश्य प्रकाश या फिर पराबैंगनी किरणें। Gamma rays, X rays, visible light, ultraviolet rays. तो सही विकल्प क्या रहेगा? Which of the following is used to know the structure of crystals? तो सही विकल्प है इसका, सही आंसर आएगा एक्स किरणें। ठीक है, क्या राइट आंसर आएगा? एक्स किरणें, X ray. Which of the following is used to know the structure of crystals? ठीक है, कौन सा यौगिक खाना पकाते समय अधिकतम मात्रा में समाप्त हो जाते हैं? Which यौगिक्स end up in maximum quantity when cooking? वसा, फैट्स, विटामिन्स, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स। बताइए कौन से यौगिक जो होते हैं वो खाना पकाते वक्त पूरी तरह से समाप्त हो जाते हैं? बताइए क्या सही विकल्प है इसका, सही आंसर क्या रहेगा? चलिए राइट आंसर दिया यहाँ पर बच्चों ने, बिल्कुल सही है, विटामिन। ठीक है, विटामिन बिल्कुल सही आंसर रहेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। और निम्न में से सही कथन बताइए। एक ही प्रकार के आवेगों में आकर्षण होता है, एक ही प्रकार के आवेशों में आवेश है, ये आवेशों में प्रतिकर्षण होता है, विपरीत प्रकार के आवेशों में प्रतिकर्षण होता है, प्रत्येक स्थिति में आकर्षण होता है। The correct statement is from the following. तो बताइए सही आंसर क्या रहेगा? तो राइट आंसर है इसका वो है एक ही प्रकार के आवेशों में प्रतिकर्षण होता है। Repulsion occurs in the same type of charge. ठीक है, repulsion occurs in the same type of charge. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। वस्तुओं को के आपस में रगड़ने पर आवेशित होने की क्रिया में आदान प्रदान होता है। There is an exchange of charge when objects are rubbed together. Electron, proton, neutron या फिर इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन दोनों का। बिल्कुल सही आंसर आया है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन। ठीक है, इलेक्ट्रॉन बिल्कुल राइट आंसर है। वस्तु को आपस में रगड़ने पर आवेशित होने की क्रिया में आदान प्रदान किस चीज का होता है? तो होता है आपके इलेक्ट्रॉन्स का। ठीक है, और नेक्स्ट है दो वस्तु, दो वस्तुओं का परस्पर रगड़ने पर क्या होता है? When two objects are scrubbed together, दोनों एक ही प्रकार के आवेश से आवेशित होती हैं, इनमें से केवल एक ही वस्तु आवेशित होती है, दोनों अलग अलग प्रकार के आवेश से आवेशित होती हैं, वस्तुएं आवेशित ही नहीं होती हैं। सही आंसर है इसका बिल्कुल सी ऑप्शन रहेगा, दोनों अलग अलग प्रकार के आवेश से आवेशित होती है। Both are charge with different types of charge. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से आवेशित कण है कौन सा है? The charge particle is electron है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन दोनों है। चार्ज पार्टिकल इनमें से कौन है? आवेशित कण इनमें से कौन है? तो क्या रहेगा सही आंसर? सही आंसर रहेगा इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन दोनों, इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन दोनों। ठीक है, चलिए यातायात के वाहनों में साइलेंसर का प्रयोग किया जाता है पेट्रोल खर्च कम करने के लिए, स्पीड बढ़ाने में, वायु प्रदूषण कम करने के लिए, ध्वनि मंद करने के लिए। Silencers are used in traffic vehicles. तो सही विकल्प क्या रहेगा यहाँ पर? वायु प्रदूषण कम करने के लिए। ठीक है, वायु प्रदूषण कम करने के लिए यानी कि टू रिड्यूस एयर पोल्यूशन, ये रहेगा सही आंसर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है 35 नंबर क्वेश्चन है कि ध्वनि का तारतम्य किस पर निर्भर करता है? The pitch of sound depends on, आवृत्ति पर, आयाम पर, ठीक है, कंपन काल पर, या फिर उपरोक्त दोनों पर, सॉरी तीनों पर। ये तो हो गया फ्रीक्वेंसी, एम्पलीट्यूड, ठीक है, तो बताइए क्या सही आंसर रहेगा? तो बिल्कुल राइट आंसर रहेगा इसका फ्रीक्वेंसी, आवृत्ति। ठीक है, ध्वनि का जो तारतम्य होता है, पिच जो होती है, साउंड की जो पिच होती है, आवाज़ जो होती है, ठीक है, तो वो किस चीज़ पर निर्भर करता है? आवृत्ति पर निर्भर करता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोगी को देखते समय डॉक्टर द्वारा यूएसजी कराने के लिए लिख दिया जाता है। इसका मतलब क्या है? यूएसजी कराने का मतलब क्या है? एक्सरे है, रक्त जांच है कि ब्लड टेस्ट कराओ, सिटी स्कैन कराओ या फिर सोनोग्राफी करवाओ। This is written by the doctor to get the USG done while looking at the patient. This means, क्या मतलब होता है इसका? तो राइट आंसर क्या रहेगा इसका? राइट आंसर रहेगा इसका सोनोग्राफी। ठीक है, क्या रहेगा? D option sonography right answer रहेगा। This is written by the doctor to get the USG done while looking at the patient. This mean उसको कहा जाता है सोनोग्राफी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ध्वनि की प्रबलता या तीव्रता का क्या कारण है? The reason for loudness और इंटेंसिटी ऑफ साउंड is अधिक ऊर्जा, अधिक आवृत्ति, अधिक आयाम, अधिक ऊर्जा और अधिक आवृत्ति। ध्वनि की प्रबलता या तीव्रता का कारण। चलिए, तो सही आंसर है इसका सही आंसर है अधिक आयाम, ठीक है, आयाम एम्पलीट्यूड, ठीक है, अधिक आयाम राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं कि अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में आपस में बातचीत क्यों नहीं कर पाते हैं? Why are astronauts unable to communicate among themselves in space? क्यों कहा जाता, करा जाता है ऐसे? ऐसा करने के लिए मना किया जाता है, बोलने से दाब कम हो जाता है, वायु नहीं होने से ध्वनि का संचरण नहीं होता है, आवाज बहुत तेज हो जाने के कारण। किस वजह से ऐसा होता है, आपस में बातचीत नहीं कर पाते? तो क्या रहेगा राइट आंसर? तो no air does not transit transmit sound, ठीक है, वायु नहीं होने से ध्वनि का संचरण नहीं होता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बहुत तेजी के साथ और क्वेश्चन है कि कितने डेसिबल तक की ध्वनि को सामान्य व कर्णप्रिय माना गया है? How much decibel sound is considered normal and aural? तो बताएं क्या राइट आंसर रहेगा? राइट आंसर रहेगा इसका 50, ठीक है, 50। How much decibel sound is considered normal and aural, ठीक है, तो राइट आंसर 50, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टील पानी निर्वात में ध्वनि की चाल को प्रदर्शित करने वाला क्रम है। The order showing the movement of sound in steel, water, vacuum and air is. बताइए क्या सही आंसर रहेगा इसका? स्टील पानी निर्वात में ध्वनि की चाल को प्रदर्शित करने का क्रम। निर्वात में तो जीरो होगी, ये निर्वात नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए वायु, ये वायु एयर में, ठीक है, वैक्यूम नहीं होगा। निर्वात यहाँ एयर लिख रहा है, ये वैक्यूम आया ही गलत है, ठीक है। स्टील वाटर एंड एयर, तो स्टील में इक्यावन सौ सबसे ज़्यादा, फिर हो गया वाटर में चौदह सौ नब्बे और तीन सौ बत्तीस हो गया आपका मीटर पर सेकेंड, इसमें हो गया, वो हो गया एयर में, ठीक है। चलिए तो ये चालीस क्वेश्चन थे, I hope कि आपने किए होंगे और जल्दी से मुझे बता दीजिए कि किसने कितने कितना क्वेश्चन ठीक किया है। ये फर्स्ट क्वेश्चन के साथ क्लास की शुरुआत कर लेते हैं। बिल्कुल पहला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया है। सवाल यह है कि अशुद्धियों के कारण द्रव का क्वथनांक क्या हो जाता है? Boiling point of fluid due to impurities, मतलब क्या हो जाता है? वही रहता है, घट जाता है, बढ़ जाता है, या फिर कोई संबंध नहीं होता, ठीक है। Boiling point of fluid due to impurities, तो बताएं सही विकल्प क्या रहेगा। चलिए तो सही आंसर है इसका सी ऑप्शन रहेगा सही आंसर। और क्या हो जाएगा, वो इंक्रीज हो जाता है, बढ़ जाता है, ठीक है, बढ़ जाता है, यानी कि अशुद्धि के कारण द्रव का क्वथनांक जो होता है वो बढ़ जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और बहुत तेजी के साथ दूसरा सवाल है। दूसरा सवाल है कि प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है? Kind of wave is light wave. अनुप्रस्थ तरंग है, अनुदैर्ध्य तरंग है, अनुप्रस्थ तरंग है, उपयुक्त दोनों है या फिर इनमें से कोई नहीं। लॉन्ग टर्म है, ट्रांसवर्स है, ठीक है, बोथ ऑफ द अबव है या फिर नन ऑफ दीज। बताएं मुझे जल्दी से सही विकल्प क्या होगा, इसका सही आंसर क्या होगा। लाइट वेव के बारे में पूछा जा रहा है, तो बिल्कुल यहाँ पर आंसर आया है अनुप्रस्थ तरंग, और काफ़ी सारे बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। ट्रांसवर्स वेव्स होती हैं जो भी लाइट वेव्स होती हैं, ठीक है, लाइट वेव्स क्या होती हैं, ट्रांसवर्स वेव्स होती हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं, और क्वेश्चन ये है आपके सामने कि सोनार अधिकांशतः उपयोग में लाया जाता है। सोनार इज मोस्टली यूज्ड इंजीनियरों द्वारा, डॉक्टरों द्वारा, अंतरिक्ष यात्रियों के द्वारा, नौ संचालकों द्वारा। सोनार का इस्तेमाल करते हैं, एक हिंट दे देता हूं, सोनार का इस्तेमाल करते हैं समुद्र में डूबी हुई वस्तुओं का पता लगाने के लिए, समुद्र में डूबी हुई वस्तुओं का पता लगाने के लिए, ठीक है। तो कौन करेगा उसको? उसको करेंगे नेविगेटर्स, जो नौ संचालक होते हैं, ठीक है, जो नौका का संचालन करते हैं नेविगेटर्स, वो करेंगे सोनार का इस्तेमाल समुद्र में डूबी हुई वस्तुओं का पता लगाने के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, क्वेश्चन है कि प्रकाश में ध्रुवण की घटना से यह सिद्ध होता है कि प्रकाश तरंगे हैं। The incident of polarization in light proves that light waves are. तरंग के समान, तरंग एवं कण दोनों के समान, तरंग एवं कण के समान नहीं होगी या फिर कण के समान। The incident of polarization light proves that light waves are. तो क्या सही विकल्प रहेगा? सही विकल्प क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा? तो सही आंसर है, सही आंसर है आपका तरंग और कण दोनों के समान, similar to both wave and particle, ठीक है, similar to both wave and particle right answer हमारा रहेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बहुत तेजी के साथ, और cryogenics is a science dealing with, cryogenics एक विज्ञान है जिसके साथ काम करता है high temperature, low temperature, friction and wear, growth and growth of crystals. Cryogenics का संबंध किससे है? क्रायोजेनिक्स का संबंध तो बताएं सही से आंसर। चलिए सही आंसर आ गया है और वो रहेगा लो टेम्परेचर, कम तापमान, कम तापमान राइट आंसर रहेगा। ये फटाफट क्लासेस चल रही है, ठीक है, जल्दी जल्दी आंसर लगाकर चलें, ये एक अच्छा रिवीजन हो जाता है आपका, एक अच्छा खासा रिवीजन चालीस चालीस क्वेश्चन का तीस मिनट के अंदर, इससे बेहतर कुछ नहीं मिलेगा। जिन बच्चों ने तैयारी कर रखी है उनका रिवीजन हो जाता है, जिन बच्चों ने तैयारी नहीं की है तो उनको नए चालीस क्वेश्चन मिल जाते हैं, तो उनको रट्टा लगा लो, इसी तरह के सवाल पूछे जाएंगे एग्जाम में, ठीक है। अभी समय है, समय रहते अगर चीज़ों को समझ गए तो ठीक है, नहीं तो फिर पछतावे के अलावा कुछ हाथ नहीं लगता है। यदि लोलक की लंबाई चार गुनी कर दी जाए तो लोलक के झूलने का समय, झूलना होगा ये, ठीक है, If the length of the pendulum is reduced to four times then the pendulum will withstand. तो दो गुना होता है, घटता है, दो एक गुना हो जाता है या फिर एक चौथाई हो जाता है। क्या सही विकल्प रहेगा? चलिए राइट आंसर क्या रहेगा? दो गुना, ठीक है, दो गुना आ जाएगा, इस डबल हो जाएगा, है ना, डबल हो जाएगा, याद रखेंगे, ठीक है। कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने लाइक कर दिया है? जल्दी से बताओ मुझे, कितने बच्चे ऐसे हैं जो क्लास को लाइक कर दिया है? अच्छा, काफी सारों ने कर दिया है। तो जो जिन्होंने नहीं किया लाइक कर दो जल्दी से, जल्दी से लाइक कर दो। और शेयर किस किस ने कर दिया है? शेयर नहीं किया तो शेयर भी कर दो। शेयर कहाँ कहाँ कर सकते हो? व्हाट्सअप है, टेलीग्राम है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ठीक है, जहाँ भी जुड़े हुए हो तो वहाँ पर शेयर जरूर से करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। पानी से निकलने पर शेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, इसका क्या कारण है? The reason for this is that the hair of the shaving brush sticks together when it comes out of the water. तो क्या सही विकल्प रहेगा? सही विकल्प रहेगा इसका क्या रहेगा? पृष्ठ तनाव, सरफेस टेंशन, ठीक है, सरफेस टेंशन हिंदी में लिखा हुआ है, इंग्लिश में नहीं है, सरफेस टेंशन, सरफेस टेंशन, ठीक है। चलिए बताइए मुझे, सुई का पानी के ऊपर तैरने का कारण क्या है? सुई का पानी के ऊपर तैरने का कारण क्या है? पृष्ठतनाव है, आसंजन है, ससंजन है, केशिकत्व है। The needle has a reason to float above the water. Surface tension, adhesion, fusion या फिर कैपिलरी। तो क्या राइट आंसर रहेगा? राइट आंसर रहेगा इसका पृष्ठ तनाव, ठीक है, सरफेस टेंशन, ठीक है। सुई का पानी के ऊपर तैरने का कारण होता है पृष्ठ तनाव, पृष्ठ तनाव के कारण सुई पानी पर तैर जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे सामने, द्रव में आंशिक रूप से पूर्णतः डूबे हुए किसी ठोस द्वारा प्राप्त उछाल की मात्रा किस चीज पर निर्भर करती है? ठीक है, ठोस के भार पर, ठोस के द्रव्यमान पर, ठीक है, या फिर है ठोस द्वारा हटाए गए द्रव की मात्रा पर, या फिर इनमें से कोई नहीं। क्या रहेगा सही आंसर बताएं जल्दी से।
तो राइट आंसर रहेगा, बिल्कुल राइट आंसर है इसका सी ऑप्शन, ठोस द्वारा हटाए गए द्रव की मात्रा पर, ठोस द्वारा द्रव, ठोस द्वारा द्रव हटाए गए द्रव की मात्रा पर, on the amount of fluid removed by a solid. ठीक है, कुछ क्वेश्चन आपको ऐसे लग सकते हैं जो आउट ऑफ रेंज आपकी जा रहे होंगे, बट सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट करा रहा हूँ। क्वेश्चन एक भी ऐसा नहीं कि फालतू क्वेश्चन करा दिया गया। कोई भी नाव डूब जाएगी यदि वह पानी हटाती है अपने किसके घनत्व के बराबर, भार के बराबर, पृष्ठभाग के बराबर या फिर आयतन के बराबर। इसमें जो ना सवाल ये होना चाहिए, कोई भी नाव नहीं डूबेगी, नहीं डूबेगी, है ना, तभी तो बनेगा नहीं डूबेगी यदि वो पानी हटाती रहेगी अपने किसके बराबर, बताइए। तो राइट आंसर रहेगा बाहर नहीं, आयतन रहेगा इसका आंसर, इसका आयतन रहेगा राइट आंसर। ठीक है, डी ऑप्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है कि द्रव को न तो सृजन किया जा सकता है न ही विनाश किया जा सकता है। ठीक है, तो ये क्या है? परासरण का नियम है, ऊर्जा संरक्षण का नियम है, या फिर द्रव्यमान संरक्षण का नियम है, या फिर संवेग, संवेग संरक्षण का नियम है। Liquids can neither be created nor destroyed. तो क्या सही विकल्प रहेगा? सही विकल्प रहेगा द्रव्यमान संरक्षण का नियम। ठीक है, सी ऑप्शन द्रव्यमान संरक्षण का नियम राइट आंसर रहेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। ये इसका सही आंसर आ गया। आगे बढ़ते हैं। जब हम रबड़ के गद्दे वाले सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तित हो जाता है। ऐसे पदार्थ में क्या पाई जाती है? स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, विखंडन ऊर्जा या फिर संचित ऊर्जा। When we sit on a rubber mattress seat or lie on the mattress, its shape change, it is found in such substance. तो राइट आंसर है इसका पोटेंशियल एनर्जी, स्थितिज ऊर्जा जिसको बोलते हैं, पोटेंशियल एनर्जी। कोई साइकिल सवार किसी मोड़ में घूमता है तो वह क्या होगा? बाहर की ओर झुकता है, आगे की ओर झुकता है, अंदर की ओर झुकता है या बिल्कुल नहीं झुकता है। If a cyclist turn around in a turn, he or she क्या होगा? If a cyclist turn around in a turn, around in a turn, he or she क्या होगा?
टिल्ट्स इनवर्ड, अंदर की ओर झुकता है। क्या राइट आंसर आएगा? अंदर की ओर झुकता है। ठीक है, अंदर की ओर झुकाव हो जाता है ना जब किसी मोड़ पर मुड़ता है, अंदर की तरफ झुकता है। चलिए, मोड़ के साथ साथ झुकाव पैदा होता है। जब एक चल वस्तु की गति दोगुनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी? When the speed of a moving object doubles its kinetic energy, क्या होगी उसकी काइनेटिक एनर्जी? दुगनी हो जाती है, आधी हो जाती है, चौगुनी हो जाती है, समान रहती है। Doubles it it is half past, quadruple remains the same, क्या रहेगी? तो राइट आंसर रहेगा क्वाड्रपल। क्या हो जाएगी? चौगुनी हो जाती है। क्या हो जाती है? चार गुनी हो जाती है, चार गुनी हो जाती है। जब कोई नाव नदी से समुद्र में प्रवेश करती है तो when a boat enters the sea from a river, क्या होगा? थोड़ी ऊपर की ओर उड़ जाती है, है ना। वो सब घनत्व के कारण ऐसा होता है। जब थोड़ी ऊपर की ओर उड़ जाएगी, जब नाव नदी से किस किसमें एंटर करेगी? सी में, यानी कि समुद्र में एंटर करेगी। ठीक है, चलिए पंद्रह क्वेश्चन हो गए हैं। जल्दी से लाइक शेयर कर दो जिन बच्चों ने लाइक शेयर नहीं किया है। ठीक है, दो वेक्टर जिनका नाम अलग है उनकी दिशा अलग होगी और उनका परिणाम शून्य नहीं हो सकता, परिणाम शून्य होगा या फिर इनमें से कोई नहीं। Two vector with different values, तो क्या रहेगा राइट आंसर? राइट आंसर रहेगा, क्या राइट आंसर रहेगा? राइट आंसर रहेगा उनका परिणाम शून्य नहीं हो सकता, the result can not be zero. ठीक है, समझ रहे हैं ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं होती है? चली हुई गोली, चलता हथौड़ा, बहता हुआ पानी, खिंचा हुआ धनुष। Which of the following does not contain kinetic energy? तो किसमें नहीं होगा? खिंचा हुआ धनुष, क्योंकि ऑलरेडी वो खिंच चुका है, ड्रॉन बो, ठीक है, ऑलरेडी खिंच चुका है, तो उसमें कहाँ से होगी गतिज ऊर्जा? ठीक है, चली हुई गोली, गोली चल रही है, ठीक है, गतिमान है, हथौड़ा चल रहा है, बहता हुआ पानी है, लेकिन खिंचा हुआ धनुष इसमें नहीं होगा। सवाल यह है कि यदि किसी वस्तु का वेग दुगना कर दिया जाए तो संवेग दोगुना हो जाएगा, गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाएगी, उपयुक्त दोनों हो जाएंगे या फिर इनमें से कोई नहीं। If the velocity of an object is doubled, the momentum becomes double, the kinetic energy becomes four times, both of the above या फिर none of these। बताइए सही विकल्प क्या रहेगा? तो सही विकल्प आ गया जिसका बोथ ऑफ the above, मतलब दोनों ही रहेगा। संवेग भी दुगना हो जाएगा और गतिज ऊर्जा भी चार गुनी हो जाएगी यदि किसी वस्तु का वेग जो है, उसकी वेलोसिटी जो है वो डबल कर दी जाए, दुगनी कर दी जाए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक क्या होता है? पहले घटता है फिर बढ़ता है, या फिर अपरिवर्तित रहता है, बढ़ जाता है, घट जाता है। Melting point of ice on increasing pressure, first decrease then increase, remains unchanged, या फिर इंक्रीज या फिर डिक्रीज। बताइए क्या रहेगा सही विकल्प? तो बिल्कुल राइट आंसर आया इसका डिक्रीज। डिक्रीज यानी कि वो घट जाता है। क्या करता है वो? घट जाता है। दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक क्या होता है? डिक्रीज कर जाता है, घट जाता है। आगे बढ़ते हैं। न्यूटन की गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है? संवेग संरक्षण का नियम, जड़त्व का नियम, गतिशीलता का नियम, या फिर इनमें से कोई नहीं। What is called the first law of motion of Newton's? Rule of momentum protection, law of inertia, law of mobility, या फिर नन ऑफ these. बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? तो राइट आंसर रहेगा लॉ ऑफ इनर्शिया। ठीक है, जड़त्व का नियम, ये रहेगा सही विकल्प। न्यूटन की गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है? लॉ ऑफ इनर्शिया। ठीक है, यहां पर आपके हो गए हैं जी 20 क्वेश्चन, यानी कि क्लास हो चुकी है आपकी हाफ। 40 क्वेश्चन कराने हैं, आधी क्लास बाकी है, आधी क्लास हो गई है। और जैसे मैंने बताया कि अपने आप को चेक करते रहा करें, एक पेपर पर लिखकर, पेपर पे बताया था ना कि पेपर पे नंबर डाल दिया करें 1 से 40 तक, और जो सही होता जाए उसके आगे राइट लगाते रहो। ठीक है, जो गलत हो जाए उसको क्रॉस कर दो, और लास्ट में सबको काउंट करके मुझे बता दो कि जी आज इतने हो गए। ठीक है, इससे आपकी डेली प्रैक्टिस होती रहेगी, डेली डेली प्रैक्टिस होती रहेगी। पीडीएफ डाउनलोड करके उसका रिवीजन करते रहना, तो बस काम बनता रहेगा आपका, है ना। तो अगर ऐसे ही हम लगातार क्लासेस लेते रहेंगे तो भाई एक महीने में 1200 क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे हमारे। आप खुद समझ रहे हैं ना। चलिए, और प्लानिंग कर ही रहा हूँ, कल सुबह शायद आपकी 6 बजे आ जाए General Awareness की भी क्लास, टॉप 40 क्वेश्चन की, जिसकी आप डिमांड कर रहे थे, सुबह 6 बजे मिल जाया करेगी, सुबह ही सुबह। ठीक है, तो वो भी मिल जाएगी। बट एक चीज़ चाहिए आपसे, दे पाओगे? वो वही है कि लाइक ज़रूर कर दो अगर क्लास में आते हो, और शेयर ज़रूर से कर दो। ठीक है, बस ये चीज़ देते रहना, बस, और कुछ नहीं चाहिए। भगवान का दिया सब कुछ है। आगे बढ़ते हैं। वॉशिंग सोडा का सही सूत्र क्या है? What is the correct formula of washing soda, बताइए। तो सही विकल्प क्या रहेगा इसका? इसका सही विकल्प रहेगा N O two C O three टू एच टू ओ, ठीक है। चलिए, कपड़े धोने का जो धोवन सोडा जिसको बोला जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व तनु अम्ल में से हाइड्रोजन को विस्थापित करता है? Which one of the following elements displaces hydrogen from dilute acid? Aluminium है, तांबा है यानी कॉपर, सोना है यानी कि गोल्ड, सिल्वर है यानी कि चांदी। तो बताइए क्या सही आंसर रहेगा? तो सही विकल्प है इसका सी, गोल्ड, ठीक है, सोना, ठीक है, जो तनु अम्ल में हाइड्रोजन को विस्थापित करने का काम करता है। अम्ल वर्षा मुख्यतः किस गैस के कारण होती है? Acid rain is mainly due to which gas? क्या रहेगा answer? N two, C O two, S O two या सी ओ? तो क्या आंसर रहेगा? S O two, sulphur dioxide, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड राइट आंसर रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं बहुत तेजी के साथ। निम्न में से कौन सा उर्वरक नहीं है? Which of the following is not a fertiliser? Ammonium sulphate, calcium sulphate, calcium ammonium nitrate, potassium nitrate. इनमें से कौन सा फर्टिलाइजर नहीं है? फर्टिलाइजर बताना है जिसको हम उर्वरक के रूप में इस्तेमाल नहीं करते। तो क्या राइट आंसर रहेगा? पोटेशियम नाइट्रेट, ठीक है, पोटेशियम नाइट्रेट तो विस्फोटक होता है, ठीक है, पोटेशियम नाइट्रेट तो विस्फोटक होता है, एक्सप्लोजिव में इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, ये उर्वरक नहीं है। अमोनियम सल्फेट भी है, calcium sulphate, calcium ammonia nitrate. चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रयोगशाला में सिल्वर नाइट्रेट घोल को, घोल होगा, घोल को ब्राउन बोतलों में रखा जाता है क्योंकि in the laboratory silver nitrate round in kept in brown bottles because यह साधारण सफेद बोतलों के साथ प्रतिक्रिया करता है, ब्राउन बोतलों में प्रकाश गुजरने का रास्ता बंद हो जाता है, ब्राउन बोतलें उनके साथ प्रतिक्रिया नहीं करती हैं, या फिर ब्राउन बोतलें उनके साथ प्रतिक्रिया करती हैं। ठीक है, तो बताओ सही विकल्प क्या है इसका? राइट आंसर आ गया बी ऑप्शन रहेगा, ब्राउन बोतलों में प्रकाश गुजरने का रास्ता बंद हो जाता है, लाइट स्टॉप इन ब्राउन बोतल, इसलिए उसको ब्राउन बोतल के अंदर रखा जाता है। ठीक है, चलिए, कमरे के तापमान पर निम्नलिखित में से कौन सा गैस नहीं है? Which of the following is not a gas at room temperature? Hydrogen, iodine, fluorine या फिर हीलियम। कमरे के तापमान पर निम्नलिखित में से कौन सा गैस नहीं है?
तो क्या राइट आंसर रहेगा? आयोडीन रहेगा, आयोडीन। ठीक है, कहाँ से मिलता है? समुद्र से प्राप्त होता है आयोडीन, समुद्री जल में, सॉल्टी वाटर में, नमक में पाया जाता है। आयोडीन की कमी से क्या हो जाता है? घेंगा रोग हो जाता है, गोइटर जिसको बोलते हैं। ठीक है, याद रखेंगे। निम्न में से एक परमाणविक गैस है। One of the following are atomic gases, hydrogen, nitrogen, chlorine, helium. परमाणविक गैस इनमें से कौन सी है? हीलियम। ठीक है, हीलियम राइट आंसर रहेगा। परमाणविक गैस कौन सी हो गई? हीलियम। सीमेंट का काम क्या है? The work is cement is. Cement का इन्वेंशन किसने किया था? पोर्टलैंड सीमेंट, जोसेफ अस्पदीन। ठीक है, जोसेफ अस्पदीन के द्वारा पोर्टलैंड सीमेंट का इन्वेंशन किया गया था, खोज की गई थी या बनाया गया था, आविष्कार किया गया था। तो राइट आंसर क्या रहेगा? ससंजक, इलास्टिसिटी, आसंजक या फिर कठोरता? आसंजक। ठीक है, आसंजक रहेगा, सी ऑप्शन राइट आंसर। चलिए, क्लोरोफॉर्म बनाने के लिए निम्नलिखित में से क्या उपयोग में लाया जाता है? Which of the following is use to make chloroform? Ethane, methane, ethane, दो जगह हो गया इथेन, एसिटिलीन। चलिए राइट आंसर रहेगा वैसे इसका मीथेन। ठीक है, राइट आंसर रहेगा इसका मीथेन। अश्रु गैस का रासायनिक नाम क्या है? Tear drop is the chemical name of gas. Benzophenol, chloroacetophenol, bromo acetophenol या फिर एसिटोफिनॉल। अश्रु गैस का रासायनिक नाम, राइट आंसर है इसका क्लोरोएसिटोफिनॉल। ठीक है, क्लोरोएसिटोफिनॉल राइट आंसर रहेगा। यहाँ पर हमारे थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, टेन क्वेश्चन अभी बाकी हैं। जिन बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया है और शेयर नहीं किया, बहुत बड़ा गुनाह कर रहे हैं, ना करके कर दें जल्दी से, दुआएं मिलेंगी आपको। ठीक है, तो लाइक शेयर तो ज़रूर से कर दिया करो, कुछ नहीं घिसता आपका, कुछ भी खर्च नहीं होता है। या खर्च होता है लाइक शेयर करने में? नहीं होता है, बिल्कुल कुछ भी खर्च नहीं होता है। इसलिए लाइक भी किया करें और शेयर भी किया करें। दस क्वेश्चन बाकी हैं, देखते हैं दस क्वेश्चन में आपकी स्थिति क्या रहती है, कहाँ किस पायदान पर लास्ट में आप पहुँच पाते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। N2 और H2 से अमोनिया बनाने की हैबर विधि में प्रयोग किए जाने वाला उत्प्रेरक कौन सा है? The catalyst used in Haber method of producing ammonia from N2 and H2 is तो ऑप्शन है लोहा है, वेनेडियम पेंटॉक्साइड है, पैलेडियम है या फिर निकिल है। तो सही विकल्प आया इसका लोहा यानी कि आयरन। आयरन राइट आंसर रहेगा। The catalyst used in Haber method of producing ammonia from N two to N S two is iron right answer रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। खाद्य परिरक्षक में के रूप में सबसे अधिक प्रयोग होने वाला पदार्थ कौन सा है? Food is the most commonly used substance as a preservative. Sodium carbonate, tartaric acid, acetic acid, benzoic acid का सोडियम लवण। ठीक है, तो क्या राइट आंसर आएगा? राइट आंसर आएगा बेंजोइक एसिड का सोडियम लवण, sodium salts of benzoic acid, sodium salt of benzoic acid खाद्य परिरक्षक के रूप में सबसे अधिक प्रयोग होने वाला पदार्थ। सही है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यूरिया किसमें संश्लेषित होता है? यूरिया इज सिंथेसाइज्ड इन यकृत, लंग्स, स्प्लेन, रेनल यानी कि किडनी। बताओ जल्दी से राइट आंसर क्या रहेगा। चलिए, यूरिया किसमें संश्लेषित होता है? किडनी होना चाहिए राइट आंसर। राइट आंसर क्या रहेगा? किडनी। ठीक है, किडनी राइट आंसर रहेगा, ना कि लीवर, ये गलत है। चलिए इसको करेक्ट कर लेना। आगे बढ़ते हैं। पित्त जमा होता है, किसमें जमा होता है? बाइल एक्युमुलेट्स, पित्ताशय, डुओडेनल, लीवर या फिर स्प्लीन। पित्त कहां पर जमा होता है? पित्त जमा होगा पित्ताशय में, गाल ब्लेडर में। ठीक है, इसको गाल ब्लेडर बाइल बोला जाता है। ठीक है, गाल ब्लेडर बाइल बोला जाता है। तो गाल ब्लेडर में जमा होता है आपका बाइल। पित्त का स्रोत क्या है? What is the source of bile? Gall bladder, liver, bile duct या फिर पैनक्रिएटिक।
तो यकृत से, बिल्कुल यकृत से निकलता है, लीवर से, उसे लीवर बाइल बोलते हैं। और कहाँ स्टोर हो जाता है? गाल ब्लैडर में, उसको गाल ब्लैडर बाइल फिर बोला जाता है। समझ रहे हैं ना? चलिए, पूरा एक प्रोसेस होता है इसका। आगे बढ़ते हैं। कौन सा एंजाइम प्रोटीन को पेप्टोन में बदलने का काम करता है? Which enzyme converts proteins to peptones? Pepsin है, ट्रिप्सिन है, एराप्सिन है, एंटेरोफेनिएज फाइनेज, एंटेरोफाइनेज। तो कौन सा एंजाइम है जो प्रोटीन को पेप्टोन में बदलने का काम करता है? Which enzyme converts protein to peptones? तो सही विकल्प आएगा पेप्सिन। ठीक है, पेप्सिन जो कि प्रोटीन को पेप्टोन में बदलने का काम करता है एंजाइम। क्वेश्चन है कि दूध में दूसरा सबसे बड़ा तत्व कौन सा है? What is the second largest element in milk? Fat है, मिनरल है, वाटर है या फिर शुगर है? दूध में पाया जाने वाला दूसरा सबसे बड़ा तत्व, पहला तो कैल्शियम ही हो गया, ठीक है, और दूसरा क्या हो गया? फैट हो गया, वसा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मानव शरीर में वसा जमा होती है। Human body accumulates fat in supernatural, in fat tissue, in liver, in epithelium. कहां पर जमा होती है? जो फैट्स होता है, एक्यूमुलेट्स फैट्स कहां पर? How many accumulates human body accumulates fats, कहां पर, कौन सी जगह है वो? तो वो है आपका टिश्यू, फैट टिश्यू, ठीक है, वसा ऊतक में, फैट टिश्यू में, सही है ना। डायस्टेट एंजाइम का स्रोत क्या है? Diastase is the source of enzyme. Diastase is the source of enzyme. लार ग्रंथि, सेलिवरी ग्लैंड, ठीक है, एमाशय यानी कि स्टोमक, यकृत यानी कि लीवर, अग्नाशय यानी कि पेनक्रिएटिक। डायस्टेस एंजाइम का स्रोत क्या है? Diastase is the source of enzyme, बताइए जल्दी से। तो राइट आंसर आएगा, राइट आंसर आएगा सेलिवरी ग्लैंड, लार ग्रंथि, ठीक है, लार ग्रंथि राइट आंसर रहेगा। उनतालीस क्वेश्चन हो गए हैं, समय हो गया प्रमोशन का। प्रमोशन ये है कि डेली General Science की चार बजे आपको ये क्लास मिलती है, साथ ही आपके लिए लेकर आ रहा हूँ शाम को मंथ वाइज जनवरी से स्टार्ट करेंगे, जनवरी 2020 से, और वहाँ पर आपको करंट अफेयर कराएंगे। डेली आपको 90 टू 100 क्वेश्चन वहाँ पर उस सीरीज के अंदर कराएंगे। 90 टू 100 मतलब एक ही मंथ के 90 से 100 करंट अफेयर के क्वेश्चन, ठीक है।
तो वो आप ज़रूर जुड़ें उसके साथ। और सुबह छः बजे क्लास स्टार्ट की जा रही है General Awareness की इसी Gurukul Hub यूट्यूब चैनल के माध्यम से, बिल्कुल फ्री में, बिल्कुल फ्री में क्लास मिल रही है। साथ ही पीडीएफ भी आपको फ्री में मिल रही है। लेकिन पीडीएफ वही है कि जेन्युइन बच्चे होंगे जो डेली क्लास में आएंगे, डेली हमारे साथ जुड़ेंगे, हमारे पूरे इस पैकेज, फ्री पैकेज के साथ जुड़ेंगे, उसको वो पीडीएफ मिलेगी। आयराम गैराम की स्थिति रखने वाले, ठीक है, वो हमारे मेन स्टूडेंट नहीं रहेंगे। थोड़ा सा यहाँ थोड़ा सा हमने थोड़ा सा इस बात के बारे में सोचा है, समझ रहे हैं ना। तो अगर वाकई में जेन्युइन है तो बिल्कुल आप जुड़ें हमारे साथ और हम इस मुहिम को आगे लेकर चलेंगे और आपको पीडीएफ वगैरह सारा कंटेंट फ्री मिल जाएगा। मतलब पूरा जीके जीएस का पोर्शन आपको सब तैयार करा दिया जाएगा बेहतर तरीके से, बेहतर तरीके से, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। और सवाल ये है कि एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या कहते हैं? What is the protein part of an enzyme called? Iso enzyme, holo enzyme, apo enzyme या फिर सुटेबल ऑल, यानी कि उपयुक्त सभी। तो सही विकल्प क्या है इसका? प्रोटीन के एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या कहते हैं? तो वो होता है आपका एपो एंजाइम। क्या हो गया वो? एपो एंजाइम, ठीक है, एपो एंजाइम इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। तो इसके साथ हमारे ये 40 एमसीक्यू आज के General Science के कंप्लीट हो गए, ठीक है। मजा आ रहा है ना क्लास में? बस ऐसे ही जुड़े रहें। General Awareness के क्वेश्चंस की टॉप 40 क्वेश्चंस की क्लास भी मैं लगाने जा रहा हूं बिल्कुल लाइव, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिल्कुल पहले क्वेश्चन से। आप लाइक और शेयर कर दीजिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है बहुत तेजी के साथ। क्वेश्चन ये है कि हाइपरमेट्रोपिया या लंबी दृष्टि का उपयोग करके ठीक किया जा सकता है किसको? द्विफोकल लेंस, बेलनाकार लेंस, अवतल लेंस या फिर उत्तल लेंस, ठीक है। हाइपरमेट्रोपिया जो लंबी दृष्टि की जो बीमारी होती है उसको कौन से लेंस का प्रयोग करके हम ठीक कर सकते हैं? तो बताइए। चार ऑप्शन है, bifocal lens, cylindrical lens, concave lens या फिर कॉन्वेक्स लेंस। तो बताएं सही आंसर रहेगा इसका। बिल्कुल बहुत बढ़िया, यहाँ पर बच्चों ने बताया उत्तल लेंस, ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर है। Keep it up all student. तो बिल्कुल जुड़े और अंत तक जुड़े और खुद अपना एक स्कोर चेक करके चलें। अब चेक करने का तरीका क्या है मैं बता देता हूं। अपने पास एक पेपर रख लो, जल्दी से एक पेपर रख लो और पेपर पे 40 नंबर डाल दो, 1 से लेकर 40 तक। अब जो सही होते जाए उसके आगे राइट लगा रहो, जो गलत हो जाए वो क्रॉस कर दो, जो राइट हो जाए, जो सही हो जाए उसे राइट करते चलो, क्रॉस करते चलो, जो गलत हो जाए। बस लास्ट में फाइनली जोड़ लेना कि कितने सही हो गए, ठीक है। ऐसे काउंट करोगे तो काउंट नहीं होगा, लेकिन एक पेपर के सामने अगर रखकर कर लोगे तो काउंट हो जाएगा, ठीक है। उत्तल लेंस इसका राइट आंसर है। अगले सवाल पर चलते हैं बहुत तेजी के साथ। सवाल यह है कि bolometer is use to measure, मापने के लिए बोलोमीटर का उपयोग किया जाता है। किस चीज को मापने के लिए हम बोलोमीटर का प्रयोग करते हैं? फ्रीक्वेंसी है, टेम्परेचर है, वेलोसिटी है या फिर वेवलेंथ है, ठीक है। आवृत्ति है, तापमान है, वेलोसिटी है, गति, ठीक है, जिसको वेग बोलते हैं, ठीक है, और वेवलेंथ हो गया तरंग दैर्ध्य है। तो बताइए क्या सही आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का, बताएं जल्दी से।
तो सही आंसर है टेम्परेचर, बिल्कुल टेम्परेचर यानी कि तापमान, तापमान बच्चों बिल्कुल राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का, तापमान। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं बहुत तेजी के साथ। और क्वेश्चन ये है, ध्यान से पढ़ना, थोड़ा सा लंबा है, उसमें लंबे लंबे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं कि सर्दियों में एक ही मोटी शर्ट की तुलना में दो पतली शर्ट हमें गर्म क्यों रख सकती है। आ, मतलब ये हो सकता है कि दो पतले शर्ट मोटे हो जाते हैं इसलिए गर्मी के संचरण को रोकते हैं, या दो शर्ट के बीच हवा की परत अच्छे कंडक्टर के रूप में काम करती है, या दो शर्ट के बीच की वायु परत माध्यम को इंसुलेट करने जैसा व्यवहार करती है, गर्मी का कोई विकिरण नहीं होता है। तो बताएं कि सही विकल्प क्या होगा इस क्वेश्चन का। चलिए मैं बता देता हूं। तो राइट आंसर रहेगा दो शर्ट के बीच की वायु परत माध्यम को इंसुलेट करना जैसा व्यवहार करती है। ठीक है, सर्दियों में एक मोटी शर्ट की तुलना में दो पतली शर्ट हमें क्यों गर्म रख सकती है? क्योंकि शर्ट की बीच की वायु परत माध्यम को इंसुलेट करने जैसा व्यवहार करती है। क्वेश्चन है lenses is made up, lens किससे बने हुए होते हैं? पायरेक्स ग्लास, फ्लिंट कांच, ऑर्डिनरी ग्लास या फिर कोबाल्ट ग्लास। ठीक है, लेंस जो होते हैं, लेंस जो इस्तेमाल करते हैं और वो लेंस जो होते हैं वो किस चीज़ के बने हुए होते हैं? तो राइट आंसर है इसका फ्लिंट कांच। ठीक है, फ्लिंट ग्लास। ठीक है, B option flint glass right answer रहेगा। Which colour of light shows maximum deviation when pass through a prism? Prism से गुजरने पर प्रकाश का कौन सा रंग अधिकतम विचलन दिखाता है? रेड, ग्रीन, वॉलेट, येलो। ठीक है, लाल, हरा, बैंगनी या फिर पीला, कौन सा अधिक विचलन पैदा करता है? प्रिज्म से जब उसको गुजारते हैं तो सबसे ज्यादा जो डेविएशन होता है वो किसमें होता है? तो राइट आंसर रहेगा आपका वॉलेट। ठीक है, वॉलेट यानी कि बैंगनी जो रंग होता है। ठीक है, बैंगनी। आगे बढ़ते हैं। रेफ्रिजरेशन एक प्रक्रिया है जो, refrigeration is a process which क्या करती है रेफ्रिजरेशन में? आ, क्या होता है? बैक्टीरिया को मारने का काम होता है, बैक्टीरिया के विकास को धीमा कर देता है, बैक्टीरिया को निष्क्रिय करता है या फिर बैक्टीरिया को प्लाज्मोलाइज करता है। ठीक है, प्लाज्मोलाइजेज द बैक्टीरिया. बताइए क्या राइट आंसर रहेगा? भाई कोई भी चीज़ है खराब होने से बचने के लिए हम फ्रीज में रख देते हैं, रेफ्रिजरेटर में रख देते हैं। वो क्या करता है, वो क्या करता है, वो क्या करता है जो slow down the bacteria growth, जो बैक्टीरिया के विकास को धीमा करने का काम करता है, है ना। कोई भी चीज़ बच जाती है, सब्जी वगैरह ही बच जाती है तो क्या करते हैं, उसको फ्रीज कर देते हैं, उसको रेफ्रिजरेटर में रख देते हैं। दूध है, दही है, ठीक है, कोई भी वेजिटेबल, हम कच्ची भी वेजिटेबल खरीद के लाते हैं मार्केट से तो उसको भी डाल देते हैं, फ्रूट को भी डाल देते हैं। ठीक है, तो क्या करता है, वो बैक्टीरिया के विकास को धीमा करने का काम करता है।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। सेलुलर फोन का पिता किसे कहा जाता है? Linus Torvalds, Percy Lebaron Spencer, Fred Morrison, Martin Cooper. Who is the father of cellular phone? भाई हर कोई सेलुलर फोन को इस्तेमाल करता है, तो सेलुलर फोन के पिता किसको कहा जाता है? ठीक है, तो सेलुलर फोन के पिता हैं यहाँ पर, वो हैं मार्टिन कूपर। ठीक है, मार्टिन कूपर। पहली कंपनी थी मोटोरोला, ठीक है, मोटोरोला जिसने सेलुलर फ़ोन यानी कि मोबाइल फ़ोन बनाया है, जिसको आप मोबाइल बोलते हैं ना, मोबाइल फ़ोन, ठीक है, उसको सबसे पहले बनाया था मोटोरोला कंपनी ने। और इसके जनक कौन माने जाते हैं, फादर माने जाते हैं मार्टिन कूपर, याद रखना। आगे बढ़ते हैं। रंग का कौन सा संयोजन दिन और रात के समय में सबसे सुविधाजनक है? Orange and blue, white and black, yellow and blue, red and green. चलिए राइट आंसर क्या रहेगा? लाल और हरा, ठीक है, red and green right answer यहाँ पर रहेगा, ठीक है, जो कि दिन और रात के समय में सबसे सुविधाजनक होता है। Which combination colour is the most convenient during day and night time. आगे बढ़ते हैं। पोर्टलैंड सीमेंट का आविष्कार किसने किया था? Who invented Portland cement? Leonardo da Vinci, Denis Gasson, Joseph Aspdin, ठीक है, पर्सी एल स्पेंसर, एस्पदीन, एस्पदीन हिंदी में, एस्पदीन हिंदी में, इंग्लिश में ठीक है। चलिए बताइए क्या सही विकल्प रहेगा? तो बिल्कुल यही सही विकल्प है इसका, जोसेफ अस्पदीन, ठीक है, जोसेफ अस्पदीन और राइट आंसर बिल्कुल रहेगा इस क्वेश्चन का। आगे बढ़ते हैं। The energy stored in a watch spring is, एक घड़ी में संग्रहित ऊर्जा कैसी होती है? काइनेटिक एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी है, हीट एनर्जी है, केमिकल एनर्जी। कल भी आया था ये क्वेश्चन, कल भी क्वेश्चन आया था, बताइए जल्दी से। एक घड़ी में जो संग्रहित ऊर्जा वो कैसी ऊर्जा है? तो वो कैसी ऊर्जा है? वो है आपकी पोटेंशियल एनर्जी। कैसी ऊर्जा है? पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है, जो घड़ी में संग्रहित ऊर्जा होती है, समझ रहे हैं ना। चलिए दस क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो गए हमारे, जल्दी से बढ़ते हैं आगे, तीस क्वेश्चन अभी बाकी हैं, जुड़े रहे अंत तक, लाइक और शेयर जरूर से करते रहें। जिन बच्चों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया लाइक कर दें, शेयर नहीं किया है शेयर कर दें बहुत जल्दी से। The in sunlight a rose appears red, in green light the same rose appears. सूर्य के प्रकाश में गुलाब लाल दिखाई देता है, हरे रंग की रोशनी में वही गुलाब कैसा दिखाई देगा? रेड, ब्लैक, ग्रीन, येलो, लाल, काला, हरा या फिर आ, पीला। तो बताएं क्या सही आंसर रहेगा? तो राइट आंसर रहेगा उसका ब्लैक, यानी कि काला दिखाई देगा वो हरे प्रकाश में। हरे रंग की रोशनी में गुलाब कैसा दिखाई देगा? ब्लैक दिखाई देगा, काला दिखाई देगा।
ऑप्टिकल फाइबर की घटना किस पर आधारित है? व्यतिकरण, इंटरफेरेंस, फैलाव, डिस्पर्शन, विवर्तन, डिफ्रैक्शन, कुल आंतरिक परावर्तन, total internal reflection. Optical fibres are based on the phenomena of, ठीक है। चलिए आगे बढ़, आ, क्या राइट आंसर रहेगा इसका? तो राइट आंसर है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, ठीक है। ऑप्टिकल फाइबर की घटना किस पर आधारित है? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर। A transformer works on the principle of, एक ट्रांसफार्मर के सिद्धांत का काम करता है, किसके सिद्धांत पर काम करता है? किसके सिद्धांत पर? सेल्फ इंडक्शन, स्वतः प्रेरण, म्यूचुअल इंडक्शन, पारस्परिक प्रेरण, जनरेटर, ठीक है, इन्वर्टर। तो बताइए क्या सही विकल्प रहेगा इस क्वेश्चन का? जो ट्रांसफार्मर है वो किसके सिद्धांत पर काम करता है? तो क्या करता है वो? वो करता है जी म्यूचुअल इंडक्शन करता है, पारस्परिक प्रेरण, ठीक है, म्यूचुअल इंडक्शन का काम वो करता है ट्रांसफार्मर। प्रकाश के फैलाव का अध्ययन करने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? माइक्रोस्कोप, दूरबीन, spectrometer, photometer. Which one of the following instruments is used to study dispersion of light? Microscope, telescope, spectrometer, photometer. सभी बढ़िया आंसर दे रहे हैं, जल्दी जल्दी आंसर दें, बहुत बढ़िया। कमेंट तो नहीं पढ़ रहा क्योंकि कमेंट पढ़ूंगा तो बहुत समय लग जाता है, बट मेरी तरफ से बस यही है कि कीप इट अप, बने रहें ऐसे ही और आंसर देते रहें। अच्छा तैयारी चल रहा है आपका, रिवीजन अच्छा चल रहा है। राइट आंसर है इसका spectrometer, C option spectrometer right answer रहेगा। Which one of the following instruments is used to study dispersion of light, तो वो रहेगा स्पेक्ट्रोमीटर, है ना। चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है the light rays used for eliminating bacteria. Bacteria को खत्म करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली प्रकाश किरणें कौन सी हैं? एक्सरे हैं, इंफ्रारेड हैं, माइक्रोवेव हैं, या फिर अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है। कौन सी होती हैं बैक्टीरिया को खत्म करने के लिए इस्तेमाल करने वाली प्रकाश किरणें? तो वो होती हैं अल्ट्रावायलेट, ठीक है, अल्ट्रावायलेट रेज, जिनको बोलते हैं पराबैंगनी। क्या बोलते हैं उनको? पराबैंगनी, ठीक है। सूरज, सूरज से आती है ना पराबैंगनी किरणें, उनको कौन? ओजोन लेयर, ओजोन लेयर जो होती है उसको रोकने का काम करती है जो पराबैंगनी रेज होती हैं, ठीक है। यहाँ पर बैक्टीरिया को खत्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है पराबैंगनी अल्ट्रावायलेट रेडिएशन का, समझ रहे हैं ना। चलिए अगले विकल्प, अगले प्रश्न पर चलते हैं। कलर ब्लाइंड व्यक्ति नहीं कर सकता। कलर ब्लाइंड जो व्यक्ति होता है, कलर विजन जिसको होता है, पर्सन कैन नॉट, क्या नहीं कर सकता? दूर की वस्तु को देख नहीं सकता, काले रंग को देख नहीं सकता, कुछ रंगों के बीच अंतर नहीं कर पाता, या फिर दृष्टि की दृढ़ता होती है, हैव परसिस्टेंस ऑफ विजन, है ना। बताइए क्या नहीं कर सकता है कलर विजन वाला व्यक्ति? आसान क्वेश्चन है, कई बार हम इसको पढ़ चुके हैं।
ठीक, तो क्या करेगा वो? कुछ रंगों के बीच अंतर नहीं कर पाएगा। कौन कौन से रंग होते हैं? एक तो रेड होता है और एक ग्रीन होता है, ठीक है, कि कौन सा रेड है और कौन सा ग्रीन है वो इसमें भेद नहीं कर पाएगा, है ना। और दो पोस्ट, दो नौकरी ऐसी हैं, रेलवे पहले ही बता चुका हूं मैं, और डिफेंस, ठीक है, डिफेंस सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इन दोनों में किसकी ज़रूरत है? कलर जो प्रॉब्लम होती है ना कलर ब्लाइंडनेस की, वो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, सबसे ज़्यादा चेक किया जाता है। खाद्य प्रोटीन के दो सबसे समृद्ध ज्ञात स्रोत कौन से हैं? The most, the two most known sources of edible protein are मांस तथा अंडा, दूध और सब्जियां, सोयाबीन और मूंगफली, एक प्रकार का शैवाल और अन्य सूक्ष्म जीव। आसान है, सोयाबीन मूंगफली बिल्कुल ठीक है। सोयाबीन में तो सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है, उसके बाद मूंगफली हो गया, ठीक है। तो सोयाबीन और मूंगफली दोनों में ही सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता था। प्रोटीन के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी। और प्रोटीन किस चीज़ के लिए? बॉडी बिल्डिंग के लिए। सवाल आता है, ये भी कराया है ना, बॉडी बिल्डिंग के लिए, शरीर बनाने के लिए किस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं हम? प्रोटीन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, प्रोटीन। मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन कौन सा है? It is a vitamin that helps prevent infection in the human body, ठीक है। Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन, संक्रमण को जो रोकता है, है ना, उसको मदद करने वाला विटामिन होता है आपका विटामिन ए, ठीक है, विटामिन ए। विटामिन ए की कमी से कौन सी डिजीज होती है? एक आंखों की बीमारी भी होती है, उसको बोलते हैं नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है, रतौंधी, हिंदी में बोलते हैं रतौंधी, ठीक है, इसको भी याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस भारी धातु की विषाक्तता यकृत सिरोसिस पैदा करती है? Which of the following heavy metal virus causes liver cirrhosis? Copper है, लेड है, मरकरी है या फिर जिंक है? तो बताइए सही विकल्प क्या रहेगा इस क्वेश्चन का। राइट आंसर आया बिल्कुल कॉपर रहेगा, ठीक है, ए कॉपर बिल्कुल सही विकल्प रहेगा, ठीक है। किस भारी धातु की विषाक्तता यकृत सिरोसिस पैदा करती है? तो वो हो गया आपका कॉपर, ठीक। चलिए बिल्कुल गुड, आगे बढ़ते हैं। नींबू में खटास किस चीज की होती है? What is the sour in lemon? Acetic acid, ascorbic acid, tartaric acid, citric acid. तो नींबू जो खट्टा होता है, नींबू की खटास किस वजह से है? तो किस वजह से है? सिट्रिक एसिड, ठीक है, सिट्रिक एसिड पाया जाता है। एसिटिक एसिड पाया जाता है विनेगर में, ठीक है, सिरके में। एस्कॉर्बिक एसिड होता है विटामिन सी, विटामिन सी का Chemical name. Tartaric acid किस किस में पाया जाता है? एक तो टेरामिड में पाया जाता है, इमली में पाया जाता है एक तो, और एक किस में पाया जाता है? अंगूर में, ग्रेप्स में, ठीक है, इनमें पाया जाता है टार्टरिक। यहाँ पूछ रहा है नींबू, नींबू में खटास है सिट्रिक एसिड की, ठीक है। ट्वेंटी क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, ट्वेंटी क्वेश्चन अभी बाकी हैं, आधी क्लास हो गई है, आधी क्लास बाकी है। जल्दी से लाइक कर दो, जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया है, जिन बच्चों ने शेयर नहीं किया है, शेयर भी कर दो। पीडीएफ के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, वहां पर पीडीएफ मिल जाएगी, लेकिन मिलेगी उसको ही जो लगातार क्लासेस में जुड़ा रहेगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं बिल्कुल, और चेक करते चलें कि कितने क्वेश्चन ठीक कर लिए हैं, बीस तक, ठीक है, हो चुके हैं, बीस अभी क्वेश्चन बाकी हैं। आगे बढ़ते हैं बहुत तेजी के साथ। क्वेश्चन ये है कि क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा लार का लाभ नहीं है? Which of the following is not a benefit of saliva? ये निगलने में मदद करती है, शरीर में आरबीसी की वृद्धि करती है, मुख तथा दांतों को साफ रखती है, होठों तथा जीभों की गति के को अनुकूल बनाकर बोलने में मदद करती है। तो क्या सही आंसर रहेगा? ये होठों तथा जीवों की गति को अनुकूल बनाकर बोलने में मदद करती है, तो यही ठीक नहीं होगा, ठीक है। आ, बाकी यहाँ पर सब सही है, निगलने में मदद करती है, ये शरीर में आरबीसी की वृद्धि करती है और मुख तथा दांतों को साफ भी रखती है, ठीक है। तीनों विकल्प ठीक है, चौथा गलत है। लार किसके पाचन में मदद करती है? Whose saliva helps in digestion? Fats है, स्टार्च है, प्रोटीन है, विटामिन है, बताइए लार किसके पाचन में मदद करती है? तो राइट आंसर स्टार्च, ठीक है, स्टार्च के पाचन में मदद करती है। मुख से निकली लार पाचन करती है। Same question, saliva from the mouth digest fat, starch, protein, vitamin. अब तो सौ परसेंट पोल होना चाहिए, भूल गया, क्लास तो यूट्यूब पर चल रही है, यहाँ थोड़ी ना पोल आएगा। तो क्या राइट आंसर आएगा? स्टार्च, ठीक है, स्टार्च। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहाँ फैट्स दे रखा है और यहाँ है स्टार्च, ये गलत है, इसको सही कर लेना, ठीक है, स्टार्च ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
निम्नलिखित में से विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत कौन सा है? The following are the best sources of vitamin C. अंडे की जर्दी यानी कि एग यॉक, मछली का यकृत तेल, फिश लीवर ऑयल, कोड मछली का यकृत तेल, cod fish liver oil, citrus फल, सिट्रस फ्रूट। एक मिनट, हाँ, क्या राइट आंसर है इसका? राइट आंसर रहा सिट्रस फ्रूट। ठीक है, विटामिन सी, ठीक है, सिट्रिक एसिड पाया जाता है विटामिन सी, सिट्रिक एसिड रसदार फलों में, सिट्रस यही पूछ रहा है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भाग में पाचन तथा श्वसन नलिका क्रॉस करती है? In which the following part does the digestive and respiratory tract cross. क्या रहेगा इसका सही विकल्प? तो राइट आंसर इसका फायरेनिक्स ग्रसनी। ठीक है, ग्रसनी राइट आंसर रहेगा। अन्न एक समृद्ध स्रोत है, food is a rich rich source. जो अन्न है, जो फूड है, वो किस चीज़ का सोर्स है? ग्लूकोज, स्टार्च, ग्लूकोज, सुक्रोज या फिर माल्टोज, है ना। बताइए अन्न किस चीज़ का एक समृद्ध स्रोत है? तो बताइए कि सही विकल्प क्या रहेगा। तो सही विकल्प रहेगा जी इसका स्टार्च। ठीक है, A option starch right answer रहेगा। शहद में मुख्यतः होते हैं, honey consist mainly of protein, carbohydrate, fat, vitamin. शहद में मुख्यतः क्या होते हैं? मुख्यतः क्या होते हैं? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट या फिर विटामिन। राइट आंसर है इसका कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट राइट आंसर रहेगा, बी ऑप्शन बिल्कुल सही विकल्प रहेगा। विटामिन ई विशेषताएं किसके लिए महत्वपूर्ण है? For whom are vitamin E characteristic important? दांतों के विकास के लिए, कार्बोहाइड्रेट उपापचयन में, लिंग ग्रंथियों की सामान्य क्रिया में, उपकला ऊतकों के सामान्य स्वास्थ्य के लिए।
चलिए राइट आंसर क्या रहेगा? Epithelial products for general health, ठीक है, उपकला ऊतकों के सामान्य स्वास्थ्य के लिए विटामिन ई की विशेषता है, किसके लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे सामने कि मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? लीवर, हार्ट, ब्रेन, किडनी। आसान क्वेश्चन है, यकृत रहेगा, बिल्कुल लीवर रहेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर स्किन ऑप्शन में नहीं है। जब स्किन ऑप्शन में नहीं होगा तब तो हम लीवर ही आंसर लगाकर चलेंगे ना, जब स्किन ऑप्शन में नहीं होगा तो लीवर आंसर लगाएंगे, ठीक है। यही तो बताया आपको, लीवर लार्जेस्ट ऑर्गन हो गया अब, और लीवर जो है वो लार्जेस्ट, लार्जेस्ट ग्लैंड भी है, ठीक है, लार्जेस्ट ग्लैंड। सेकंड लार्जेस्ट हो जाती है पेनक्रियाज, जो आपका अग्नाशय होता है वो सेकंड लार्जेस्ट, लेकिन लार्जेस्ट की बात करें तो वो आप हो जाती है आपकी ग्लैंड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से हमारे शरीर में कौन सी सबसे बड़ी ग्रंथि हो सकती है? Which of the following can be the largest gland in our body? पेशी यानी कि मसल, तंत्रिका यानी कि नर्व, यकृत यानी कि लीवर, उपरोक्त में से कोई नहीं यानी कि नन ऑफ द अबव। तो राइट आंसर क्या रहेगा? लीवर, ठीक है, यकृत इसका सही विकल्प रहेगा, यकृत यानी कि लीवर राइट आंसर रहेगा। सबसे बड़ी ग्रंथि आपकी अभी हमने बात करी ना, तो वो हो गया यकृत, लीवर। आजकल दूध को 30 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, 31 नंबर। लाइक शेयर नहीं रुकने चाहिए, लाइक करते रहो, जिन्होंने लाइक नहीं किया है और जिन्होंने शेयर नहीं किया है शेयर भी कर दो, आलसी मत बनो। आजकल दूध को संतुलित आहार नहीं माना जाता क्योंकि इसमें अभाव है। Nowadays milk is not considered a balanced diet because it is lacking. एक मिनट, क्या हो रहा है? हाँ, क्वेश्चन था आयरन और विटामिन सी, इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। तो इसमें आयरन और विटामिन सी का अभाव होता है, इसलिए इसको संतुलित आहार अभी फिलहाल में आजकल के समय में इसको नहीं माना जाता, ठीक है। चलें आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? Which of the following is called RBC cemetery? यकृत है, प्लीहा है, मस्तिष्क है, ठीक है, हृदय है, हार्ट है। तो बताइए आरबीसी का कब्रिस्तान, आरबीसी सिमेट्री किसको कहा जाता है? तो सही विकल्प रहेगा इसका स्प्लीन, ठीक है, प्लीहा, प्लीहा यानी कि स्प्लीन राइट आंसर रहेगा। क्लियर, समझ में आ रहा है ना?
अस्थि और दांतों में मौजूद रासायनिक रसायन द्रव कौन सा है? अस्थि और दांतों में मौजूद जो रासायनिक द्रव है वो कौन सा है? There is chemical substance present in bones and teeth, calcium phosphate, calcium chloride, calcium sulphate, calcium borate. ठीक है, तो कौन सा होता है? सही आंसर रहेगा इसका कैल्शियम फॉस्फेट, जिसको बोलते हैं ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट। ठीक है, ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट अस्थि और दांतों में मौजूद। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया इज, क्या राइट आंसर रहेगा? M G O, M G O H two, M G two O, H G B R. Milk of magnesia, सही जवाब रहेगा M G O H two, magnesium hydroxide. ठीक है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। चलिए आगे बढ़ते हैं। समुद्र के जल में क्या पाया जाता है? What is found in sea water? लोहा यानी कि आयरन, जस्ता यानी कि जिंक, टिन यानी कि टिन, आयोडीन यानी कि आयोडीन। समुद्र के जल में क्या पाया जाएगा? आयरन पाया जाएगा, जिंक, टिन या फिर आयोडीन? हम्म, क्या पाया जाएगा? तो पाया जाएगा आयोडीन। आयोडीन युक्त नमक खाना चाहिए ना, सॉल्टी वाटर होता है, सॉल्टी वाटर होता है ना समुद्र का, तो सॉल्ट बनता है उसी से, और उसी में क्या पाया जाता है? आयोडीन। ठीक है, तो ऐसे आप समझ सकते हैं, याद रख सकते हैं। ठीक है, समुद्र के पानी की जो औसत सॉल्टनेस होती है, ठीक है, औसत लवणता कितनी होती है? 35%। तो ये भी आप याद रखें, 35% एवरेज जो सॉल्टी होता है पानी, ठीक है, औसत लवणता। पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी का उपयोग होता है। Polyvinyl chloride PVC is used seat cover बनाने में, चादरें बनाने में, बरसाती बनाने में, उपरोक्त सभी, all of the above. Polyvinyl chloride का उपयोग होता है किस चीज को बनाने में किया जाता है पॉलीविनाइल क्लोराइड का इस्तेमाल? तो होता है ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी। ठीक है, उपरोक्त सभी को बनाने में, ऑल ऑफ द अबव. ठीक है, जल में सबसे कम घुलनशील गैस कौन सी है? Water has the lowest soluble gases. N two, N S three, C O two, H C L. N two, C S three, N S three, C O two, H C L. सबसे कम घुलनशील गैस, सबसे कम घुलनशील गैस कौन सी है? तो वो है आपकी एन टू, नाइट्रोजन।
ठीक है, कौन सी है? नाइट्रोजन। आगे बढ़ते हैं। डेली जुड़े बच्चों, चार बजे डेली क्लास होती है ये, इसके साथ जुड़े, बहुत लंबी चौड़ी क्लास नहीं है, तीस से पैंतीस मिनट में आपके चालीस क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, तो बहुत जल्दी फटाफट फटाफट रिवीजन हो जाता है। मानव गुर्दे में बनने वाली पथरी में अधिकतम पाया जाने वाला पदार्थ है। Human kidney is the maximum substance found in kidney stones. ठीक है, calcium oxalate, magnesium sulphate, sodium chloride, sodium phosphate. तो बताएं क्या सही विकल्प रहेगा इसका? तो सही आंसर है calcium oxalate. Calcium oxalate right answer रहेगा। ठीक है, मानव गुर्दों में बनने वाली पथरी में अधिकतम पाया जाने वाला पदार्थ कौन सा है? तो वो है आपका कैल्शियम ऑक्सलेट। हैलोजन में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरण करता है। Halogen is the most effective oxidiser कौन सा होता है? क्लोरीन है, ब्रोमीन है, फ्लोरीन है, आयोडीन है। तो बताएं सही विकल्प क्या रहेगा? हैलोजन में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरण करता, तो सही आंसर है इसका फ्लोरीन। ठीक है, राइट आंसर क्या रहेगा इसका? फ्लोरीन, सी ऑप्शन फ्लोरीन। समझ रहे हैं ना? चलिए उनतालीस क्वेश्चन हो गए हैं, एक क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन बाकी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी बच्चे फिर मुझे अपना स्कोर भी शेयर करेंगे। ठीक है, माचिस उद्योग में प्रयोग किए जाने वाला रसायन, matches are chemical used in industry, potassium chlorate, potassium hypochlorite, potassium sulphate, potassium cyanide. तो माचिस में जो ऊपर की तरफ वो जो रेड रेड कलर का होता है जिसको लाल फास्फोरस बोलते हैं, वो वाकई में केमिकली क्या है, केमिकली नेम क्या है उसका? तो होता है पोटेशियम सल्फेट। क्या होता है? पोटेशियम सल्फेट। ठीक है, पोटेशियम सल्फेट। तो बच्चों यहाँ पर हमने 40 एमसीक्यूज कराए, सभी बच्चे अपना स्कोर शेयर करें किसने कितने कितने क्वेश्चन ठीक किए। और इसके अलावा एक क्लास और लेकर आ रहे हैं हम बहुत जल्दी, उसमें क्या करेंगे हम आपको आ, मैप के थ्रू चीज़ों को क्लियर कराएंगे। ठीक है, जैसे भारत की नदियाँ अगर हम पढ़ रहे हैं, इंडियन रिवर्स के बारे में पढ़ रहे हैं तो मैप्स के थ्रू आपको पढ़ाएंगे, माउंटेन्स के बारे में पढ़ रहे हैं तो मैप्स के थ्रू बताएंगे, वर्ल्ड के अंदर पढ़ रहे हैं तो वर्ल्ड मैप के थ्रू आपको पढ़ाएंगे। ठीक है, हिस्ट्री भी पढ़ रहे हैं तो हिस्ट्री में भी मैप के थ्रू आपको सभ्यता के बारे में बताया जाएगा। ठीक है, कहाँ थी सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक सभ्यता, मौर्य साम्राज्य कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था। तो ये सारी चीज़ें हम आपको मैप के थ्रू समझाएंगे ताकि आप उन चीज़ों को ज़्यादा लंबे समय तक मेमोराइज कर पाएँ। ठीक है, तो बिल्कुल चाहते हैं कि इस तरह की क्लासेस आती रहें तो बिल्कुल जुड़े रहें इस क्लास के साथ, और जितनी भी क्लासेस अभी फिलहाल मैं लेकर आ रहा हूँ सारी क्लासेस के साथ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए good bye, thank you. Like नहीं किया लाइक कर दीजिए, शेयर नहीं किया शेयर नहीं कर दीजिए, और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको ऑल क्लासेस के नोटिफिकेशन टाइम से मिलते रहें। ठीक है, चलिए फिर बाय।